हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. तो उम्मीद करता हूँ आपका आज का टेस्ट भी काफ़ी अच्छा हुआ होगा और आपने अपने जो JEE मेंस की प्रिपरेशन है उसको अच्छे से कंटिन्यू किया हुआ होगा, क्योंकि अब JEE मेंस की डेट आ चुकी है। हमारी ये प्रिपरेशन चल रही है, जो आप पेपर की तैयारी कर रहे हैं, ये मान के चलिए आप ये JEE के लिए ही तैयारी कर रहे हैं, है ना। अब ये पेपर के लिए नहीं बल्कि JEE के लिए रिविजन हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग उसी जोश के साथ लगे पड़े होंगे। तो शुरुआत करते हैं हम हमारे डीटीएस के डिस्कशन की। आज का जो टॉपिक आपका कवर्ड था वो था thermal expansion, heat transfer, SHM, wave theory, elasticity, surface tension and fluid mechanics. और इसी के साथ आपका जो इलेवंथ वाला पार्ट है वो कंप्लीट हो चुका है इस टेस्ट के साथ। फिर अगले टेस्ट जो आएंगे आपके उसमें ट्वेल्थ वाला पार्ट कंटिन्यू हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आप पहले क्वेश्चन में देखें, आपको एक ऑब्जेक्ट गिवन है। एक ऑब्जेक्ट जो है वो परफॉर्म कर रहा है सिंपल हार्मोनिक मोशन, जिसका मास कितना है एम, और स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस है जो कि जनरली होती भी एसएचएम के क्वेश्चन में। फिर जब ये एक्सट्रीम पोजीशन पे जब आता है, है ना, एक्सट्रीम पोजीशन मतलब ये इस टाइम पे क्या है बेटा, रेस्ट में। अभी ये इसके एक्सट्रीम पोजीशन पे है, ये इसकी मीन पोजीशन, और यहाँ मान लेते हैं नेगेटिव एक्सट्रीम। तो जब ये एक्सट्रीम पोजीशन पे तो इसकी स्पीड जीरो है। आपने उसी टाइम पे क्या करा, दूसरा टू एम मास का ऑब्जेक्ट इस पे हल्के से रख दिया और ये ऑब्जेक्ट इस पे चिपक जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब जब आपने ऑब्जेक्ट को रखा तो ये ऑलरेडी ए डिस्टेंस पे आ चुका था। तो अब यहाँ पे जब आप ऑब्जेक्ट को रखोगे तो उस पर चिपकेगा, तो मोमेंटम कंजर्वेशन लगाना पड़ेगा, लेकिन ऑलरेडी ऑब्जेक्ट ये वाला जो है वो रेस्ट पे है, है ना। अब ये ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट पे हो और आपने कोई दूसरा ऑब्जेक्ट रख भी दिया तो पूरा सिस्टम ही रेस्ट पे, मतलब अभी भी ऑब्जेक्ट रखने से पहले और ऑब्जेक्ट रखने के बाद सिस्टम की काइनेटिक एनर्जी तो क्या है, जीरो है ना। चलो अब इस कंसेप्ट को समझते हैं अपन। जैसे मान लो आपने यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट जो अपनी एक्सट्रीम पोजीशन में था, है ना, ये रेस्ट में था और प्लस ए पे था। फिर आपने दूसरे केस में जब इसी कंडीशन में आपने एक ऑब्जेक्ट को रखा और इस पे आपने एक टू एम मास का ऑब्जेक्ट और रख दिया, तो सिस्टम अभी भी रेस्ट में रहेगा, है ना। लेकिन अब जब यहाँ पे मास जो हुआ वो ट्रिपल हो चुका है ना, तो यहाँ पर जो ओमेगा होता है, ओमेगा क्या होता है बेटा, root of K by M. तो यहाँ एंगुलर फ्रिक्वेंसी कितनी हो जाएगी, K upon M plus two M omega dash, तो ये हो जाएगा K upon root three omega, omega upon root three, है ना बच्चों। ये हो जाएगी इसकी एंगुलर फ्रिक्वेंसी। नहीं, एंगुलर फ्रिक्वेंसी चेंज होगी और के तो एज इट इज है अभी भी, के डैश तो भाई स्प्रिंग का कांस्टेंट तो दोनों बार सेम है। अब ऑब्जेक्ट अभी भी एक्सट्रीम पोजीशन में है, फिर जब ये मीन में आएगा और ये नेगेटिव एक्सट्रीम में जाएगा, याद रखना जो उसका एम्पलीट्यूड होता है वो अभी पहले वाला और बाद वाला सेम है ना, क्योंकि जहां ऑब्जेक्ट एक्सट्रीम पोजीशन में था वहीं पर आपने ऑब्जेक्ट को रखा है। तो इसका मतलब इस केस में इस केस में कोई भी एम्पलीट्यूड में तो डिक्रीमेंट आया नहीं, इसका मतलब ए डैश जो है वो अभी भी कितना है, ए के बराबर, ठीक है। अब यहाँ पे सिस्टम की जो एनर्जी ऑफ एसएचएम है, है ना, वो हम कैसे लिखेंगे, एनर्जी हो जाएगी हाफ के ए स्क्वायर। तो एनर्जी ऑफ एसएचएम पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि एनर्जी ऑफ एसएचएम जो है वो तो उतनी ही है। लेकिन यहाँ पर जो ये एनर्जी जब पूरी की पूरी काइनेटिक में कन्वर्ट होगी, भाई काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, एनर्जी ऑफ एसएचएम के इक्वल होता है। ध्यान रखना ये टोटल एनर्जी नहीं है, ये एनर्जी ऑफ एसएचएम होता है। हाफ के स्क्वायर जो फॉर्मूला होता है वो हमेशा एनर्जी ऑफ एसएचएम को रिप्रेजेंट करता है, है ना। टोटल एनर्जी और एनर्जी ऑफ एसएचएम जो है वो अलग-अलग हो सकते हैं अगर रेफरेंस पोटेंशियल एनर्जी जीरो ना हो तो। ओके बच्चों, तो ये हो जाएगा मेरे पास हाफ, अब एम की जगह क्या आ जाएगा यहाँ पे थ्री एम, तो यहाँ पर half three M V max square is half K square. तो यहाँ पर इसको भी we dash कर दो, तो वी मैक्स डैश कितना हो जाएगा बेटा, ये हाफ से तो हाफ कैंसिल हो गया, ये हो जाएगा के अपॉन थ्री एम ए, जिसको अपन ओमेगा इंटू ए बोलते हैं। तो यहाँ पे ओमेगा देखो, ओमेगा बाई रूट थ्री हुआ, इसका मतलब ये जो था वो पहले वाली स्पीड का कितना है बेटा, वी मैक्स जो पहले वाला था उसका केवल कितना आएगा, ये ये आएगा उसका one upon root three times. Okay बच्चों, तो इस प्रकार से ये अपना आंसर आ रहा है इसमें। अब अपन ऑप्शन पढ़ें एक बार, ऑप्शन पढ़ने से काफी सारी चीजें क्लियर होंगी। Amplitude of oscillation remains unchanged, सही बात है, ये तो अपन ने देख लिया था कि एम्पलीट्यूड जो है वो अनचेंज रहेगा। Period of oscillation remains unchanged, देखो ओमेगा अगर चेंज हुआ तो टाइम पीरियड भी चेंज होगा, तो ये अनचेंज जो लिखा है ये गलत लिखा है। Total mechanical energy of system does not change, देखो टोटल मैकेनिकल एनर्जी जो है यहाँ पर जब अपन ने इसको रखा हुआ था तो इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी थी भाई, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जो है यहाँ पर इस केस में इनिशियली के इनिशियल कितना है जीरो, यू इनिशियल कितना है हाफ के ए स्क्वायर। इस केस में के फाइनल कितना है अभी भी जीरो है, जस्ट ब्लॉक रखने के बाद। You final भी कितना है वो हाफ के स्क्वायर ही है। तो क्या मैकेनिकल एनर्जी चेंज हुई सिस्टम की? नहीं चेंज हुई। याद रखना टोटल मैकेनिकल एनर्जी में कोई चेंज नहीं हुआ है। तो जो अपना ये, ये अपना है ये भी सही है। Total mechanical energy system does not change. Maximum speed of oscillation object change, सही बात है, maximum speed of oscillation one by root three times हो चुका है, तो ये भी चेंज हो रही है। अपन को क्या छाटना है बेटा इसमें से, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, गलत कथन। तो यहाँ पर गलत कौन सा है, सेकंड, सेकंड गलत है, इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट। ओके बच्चों, तो ये इसका सॉल्यूशन नोट करें बेटा।
फिर आते हैं हम हमारे अगले क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन पे। पार्टिकल एसएचएम कर रहा है maximum displacement A at displacement minus A by four. तो देखो यहाँ पर ये इसकी मीन पोजीशन, ये इसके लिए माइनस ए बाई फोर वाली condition, minus A by four पे जब ये होगा तो फोर्स किधर लगेगा, मीन पोजीशन की तरफ, तो एफ हो जाएगा minus of K minus of A by four. फिर ये बोल, तो इसको अपन ने क्या बोल दिया, एफ बोल दिया, एफ की वैल्यू क्या आ रही है, प्लस के ए बाई फोर। फिर इसमें और क्या बोला इन्होंने, एनर्जी, एनर्जी कितनी हो जाएगी अपने पास, पोटेंशियल एनर्जी होती है हाफ के एक्स स्क्वायर यानी कि ए बाई फोर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा one by sixteen times of half K square, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अपन को v बताना है स्पीड, तो v क्या हो जाएगा अपने पास, omega root of A square minus A by four का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा root fifteen by four omega into A. और यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी बतानी है तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा मेरे पास fifteen by four half K square. भाई एम इंटू ओमेगा स्क्वायर को के लिख देते हैं अपन, तो fifteen by four half K square, fifteen by sixteen sorry, तो fifteen by sixteen half K square. तो देखो दोनों को जोड़ने पे अपना फिर हाफ के स्क्वायर आ जाएगा यू और के को जोड़ने पे। अब ये बोल रहे हैं कि जब अपन इस ऑब्जेक्ट को कहाँ पे लेके आ चुके हैं, ए बाई टू पे। देखो जब इसको ए बाई टू पर हम लेके आ रहे हैं तो ए बाई टू पे जब लेके आए तो ये ओ, ये ए बाई टू, जब इस ऑब्जेक्ट को यहाँ रखेंगे तो देखो इस पे फोर्स पीछे की तरफ लगेगा। अब जब फोर्स पीछे की तरफ लगेगा तो ये हो जाएगा minus of K A by two, है ना। तो ये फोर्स जो हो जाएगा वो पहले वाले फोर्स का कितना है, पहले वाले फोर्स का है ये आधा, तो ये हो जाएगा के ए बाई टू, यानी कि पहले वाले फोर्स से सॉरी डबल फोर्स लग रहा है, आधा नहीं डबल लग रहा है। तो ये फोर्स कितना हो जाएगा टू एफ। अब हम बात करते हैं एनर्जी की, तो एनर्जी क्या हो जाएगी यहाँ पर, एनर्जी हो जाएगी मेरे पास half K A by two square, तो यहाँ पर ये हो जाएगा हाफ के स्क्वायर का वन बाई फोर। तो जो पहले वाली एनर्जी थी वो वन बाई सिक्सटीन थी, उसका कितना हो जाएगा फोर टाइम्स, तो फोर टाइम्स एनर्जी हो जाएगी। स्पीड जो है वी डैश, स्पीड कितना हो जाएगा V omega root of A square by four, तो ये हो जाएगा root three by two omega into A. अब देखो ये रूट फिफ्टीन बाई फोर है ना, तो इसको यहाँ पर ऐसा करते हैं रूट फिफ्टीन बाई फोर लिख देते हैं एक बार तो, अब मैंने रूट फिफ्टीन बाई फोर लिखा है तो फोर बाई रूट फिफ्टीन और लिख दिया ताकि चीजें आपस में कैंसिल होके अपना आंसर वही बच जाए। तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये तो कटेगा दो बार, तो ये two root three by fifteen V, इस टू को आप अंदर ले, अ, तीन से इसको काटते हो तो ये हो जाएगा four by root five, root four by five V, V dash, और के डैश कितना हो जाएगा इस केस में, half M V dash square, half M four by five V square. तो इस केस में अपने पास, इसको मैं हाफ एम वी स्क्वायर की टर्म्स में रखता हूँ, तो ये मेरे पास देखो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ जाएगी यहाँ पर, अ, फोर बाई फाइव, यानी कि ये रूट फोर बाई फाइव था ना, तो ये आ जाएगा फोर बाई फाइव ऑफ के, यानी कि point eight times of K, this is what K dash. चलो ऑप्शन पढ़ना शुरू करते हैं अपन इसके। ये बोल रहे हैं कि force acting on particle will be F by two, नहीं फोर्स तो टू एफ है ना, तो ये एफ बाई टू की वजह से गलत हो गया। ये बोल रहे हैं कि पोटेंशियल जो particle will be two U, जबकि पोटेंशियल जो फोर यू है, तो ये भी गलत हो गया है ना। तो सेकंड भी गलत हो गया, फर्स्ट भी गलत हो गया यहाँ पर, तो फर्स्ट गलत, सेकंड भी गलत। आता है third option, velocity of particle is root three by two, नहीं वेलोसिटी कितना है बेटा, रूट फोर बाई वी, तो थर्ड भी गलत हो जाएगा इस केस में। फोर्थ जो है देखो वो सही है, क्यों, क्योंकि पॉइंट फाइव के दिया हुआ है, पॉइंट एट के, तो पॉइंट एट के यहाँ पे एनर्जी है, कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। तो ये आपका सॉल्यूशन रहा बेटा, नोट करें यहाँ पे। ओके बच्चों, फिर हम आते हैं हमारे अगले क्वेश्चन जिसमें हम बात कर रहे हैं एक कंसेप्ट बॉयंसी का। तो यहाँ पर एक सॉलिड स्फीयर है जिसकी डेंसिटी कितनी है, रो, रेडियस आर है, और इसको स्प्रिंग के एक एंड से अटैच करते हैं, इसका कांस्टेंट के है। दूसरे एंड पे आप दूसरा सॉलिड स्फीयर रखते हो जिसकी डेंसिटी ट्रिपल है, ओके, और कंप्लीट सिस्टम को आप एक लिक्विड में डाल देते हो जिसकी डेंसिटी कितनी है, टू रो। फिर यहाँ पे जब आप इक्विलिब्रियम आने देते हो तो आपको बताना है कि स्प्रिंग में कितना खिंचाव आएगा। चलो, तो हमें पता है कि जो भारी डेंसिटी वाला सिस्टम होगा या ऑब्जेक्ट होगा वो ज़्यादा अंदर, अ, नीचे की तरफ रहेगा, तो ये थ्री रो, ये रो और ये टू रो। अब यहाँ पर ये पूरा लिक्विड में सिस्टम है, तो अब देखो लिक्विड में जब ये सिस्टम है तो इसमें बॉयंसी फोर्स लगेगा। चलो एक बार फोर्सेस दिखा देते हैं। अगर देखो मैं rho into four by three pi R cube को मैं अगर एम जी मानता हूं तो two rho into four by three pi R cube ये कितना हो जाएगा, ये बॉयंसी फोर्स की वैल्यू है बेटा, इंटू जी, तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा टू एम जी, है ना। तो यहाँ पर देखो इसमें डेंसिटी ट्रिपल है ना, अगर rho into four by three pi R cube G को मैं एम जी लिखता हूँ तो इसका वेट कितना हो जाएगा, इसका वेट हो जाएगा थ्री एम जी। इस पे बॉयंसी फोर्स कितना लगेगा, टू एम जी, तो इसको बैलेंस होने के लिए स्प्रिंग फोर्स कितना चाहिए, इसको बैलेंस होने के लिए स्प्रिंग फोर्स जो भी आ रहा है अभी देखेंगे अपन। अब इस पे वेट कितना लग रहा है, एम जी। ऊपर की तरफ इस पे बॉयंसी फोर्स कितना लगेगा, टू एम जी, है ना। और यहाँ पर इसको भी बैलेंस होने के लिए स्प्रिंग फोर्स चाहिए, तो स्प्रिंग फोर्स यहाँ पे इन दोनों के डिफरेंस जो कि एम जी के इक्वल है उसे बैलेंस करेगा, यहाँ भी स्प्रिंग फोर्स जो इन दोनों का डिफरेंस एम जी के इक्वल है उसे बैलेंस करेगा। तो इस केस में स्प्रिंग फोर्स जो है वो आ जाएगा three M G minus two M G, ये मैं इसके लिए लिख रहा हूँ, ठीक है। तो स्प्रिंग फोर्स कितना हो जाएगा बेटा, एम जी, ये कितना होता है के एक्स। तो आपको इलोंगेशन बताना था स्प्रिंग में, एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी वन बाई के, एम जी की value four by three pi R cube G rho, तो ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? तो ये आपका एक्सटेंशन देखते हैं कौन सा ऑप्शन यहाँ पर है अपने पास। ये अपना ऑप्शन हो जाएगा four by three pi R cube, four by three pi R cube rho G by K. तो अपना फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, नोट करें सॉल्यूशन को। फिर आता है अपना अगला फोर्थ, रेजोनेंस ट्यूब में वाटर भर के हमने एयर कॉलम की लेंथ 0.1 मीटर फाइंड की जब फंडामेंटल मोड में, फंडामेंटल मोड में ध्यान रखना एल इफेक्टिव कितना होता है, वो होता है लैम्डा बाई फोर, ये कितना हो जाएगा एल वन प्लस ई, है ना, फॉर फंडामेंटल। तो L effective lambda by four ये हो जाएगा एल वन, एल वन कितना दिया मुझे बेटा 10 सेंटीमीटर, तो ten plus E is lambda by four. फिर ये बोल रहे हैं वाटर को अपन ने थोड़ा सा और हटाया तो एयर कॉलम की लेंथ कितनी रहती है point three four, point three four अगर एयर कॉलम की लेंथ होती है next higher frequency, next higher frequency यानी कि नेक्स्ट मोड जो आएगा उसके लिए ध्यान रखना एल टू प्लस ई, ये हो जाएगा थ्री लैम्डा बाई फोर, है ना। ये तो बेसिक कंसेप्ट तो पता ना कि यहाँ पर देखो पहले मोड में इस तरह का वाइब्रेशन होता है, फिर जो अगला मोड आता है उसमें इस तरह से वाइब्रेशन चलता है, ये नेक्स्ट मोड होता है, ये यहाँ पे पानी का लेवल यहाँ तक है और यहाँ पे पानी का लेवल यहाँ तक है, इस तरह से। तो ये कितना आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा मेरे पास एल टू कितना दिया है thirty four centimetre plus E is three lambda by four. अब इन दोनों इक्वेशंस को अगर मैं डिफरेंस करता हूँ, ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन, तो टू माइनस वन, देखो कई बार क्या होता है आपको क्वेश्चन में दो कंसेक्यूटिव मोड देते हैं, तो जरूरी नहीं हमेशा फर्स्ट और सेकंड मोड ही दें, वो आप मतलब फंडामेंटल और फर्स्ट मोड दें ये जरूरी नहीं है, वो आपको कोई भी दो कंसेक्यूटिव मोड दे सकते हैं या दो कंसेक्यूटिव के बजाय वो कोई भी अल्टरनेट मोड भी दे सकते हैं। तो हमेशा याद रखना फर्स्ट जो मोड होता है फंडामेंटल मोड में लैम्डा बाई फोर होता है, नेक्स्ट मोड में थ्री लैम्डा बाई फोर, उसके नेक्स्ट मोड में फाइव लैम्डा बाई फोर, उसके नेक्स्ट मोड में सेवन लैम्डा बाई फोर, है ना। तो वो कई बार फंडामेंटल और सेकंड ओवरटोन में भी दे सकते हैं, तो फिर यहाँ फाइव लैम्डा बाई फोर लिखता मैं। तो बेसिक इक्वेशन रटना मत कि हमेशा दो ही लेंथ ये वाली होगी, कई लोग इसको रट के बैठ जाते हैं, एग्जामिनर मजे ले लेगा फिर एंड में।
तो हमेशा ध्यान रखना आपको जो मोड दिया उसके हिसाब से लिखना है। नेक्स्ट मोड यानी कि ये फर्स्ट ओवरटोन के लिए लिखा है मैंने, हो सकता है वो सेकंड ओवरटोन लेंथ दे दे हमें, है ना, तो उसका ध्यान रखना फिर बेटा। तो यहाँ इन दोनों को डिफरेंस करोगे, दो कंसेक्यूटिव मोड की एल इफेक्टिव का डिफरेंस हमेशा कितना आएगा, three lambda by four lambda by four, यानी कि लैम्डा बाई फोर। तो थर्टी फोर माइनस टेन बराबर लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा कितना हो जाएगा बेटा फोर्टी एट सेंटीमीटर हो गया। अब इसमें पूछ रहे हैं कि आपको एंड करेक्शन कितना आएगा, तो लैम्डा बाई फोर, तो यहाँ वैल्यू डाल दो ten plus E is forty eight by four, यानी कि ई कितना हो जाएगा बेटा ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो आप यहाँ पे अपना, सॉरी ट्वेल्व क्या टू सेंटीमीटर, ट्वेल्व तो लेंथ आएगी ना लैम्डा बाई फोर, तो ये हो जाएगा टू सेंटीमीटर। टू सेंटीमीटर मतलब कि मेरा सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट है। ओके बच्चों, नोट करें बेटा। फिर इसके बाद sound source is emitting wave of wavelength 40 centimetre from a tuning fork, ठीक है। A sonometer of length this and mass this is resonating with tuning fork. अब यहाँ पे देखो साउंड सोर्स दिया हुआ है, इसकी साउंड वेव दी हुई है कि वेवलेंथ दी हुई है। तो सबसे पहले सोर्स की फ्रिक्वेंसी कैसे निकालेंगे अपन, सोर्स की फ्रिक्वेंसी हो जाएगी v by lambda. V कितना दिया है 320, लैम्डा कितना दिया है 40 बाई हंड्रेड मीटर में कन्वर्ट करोगे तो, तो ये कितना हो जाएगा बेटा 800। 800 हर्ट्ज किसकी फ्रिक्वेंसी है, ये सोर्स की फ्रिक्वेंसी है। फिर ये बोल रहे हैं कि ये एक सोनोमीटर वायर के साथ वाइब्रेट कर रही है, तो वायर में कितने लूप बनेंगे। तो यहाँ पर जो वायर की फ्रिक्वेंसी है वो सोर्स के बराबर होनी चाहिए ना, क्योंकि जब वायर और सोर्स की फ्रिक्वेंसी बराबर होगी तभी तो यहाँ पे रेजोनेंस कंडीशन एस्टेब्लिश होगी। तो वायर में मैं मान लेता हूँ एन लूप बन रहे होंगे, तो N one upon twelve root T by mu. देखो हमेशा याद रखना, एक लूप के टाइम पे फ्रीक्वेंसी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है, दो लूप में डबल हो जाती है, तीन लूप में ट्रिपल हो जाती है, चार लूप में फोर टाइम्स हो जाती है, तो एन लूप में एन टाइम्स है ना, यहाँ एन लूप मतलब N times of F naught. तो ये सोनोमीटर वायर या दोनों एंड से जो बंधा हुआ वायर होता है उसके लिए कंडीशन होती है एन लूप मतलब एन एफ नॉट, ठीक है। तो ये सोर्स की फ्रीक्वेंसी कितनी है बेटा अपने पास 800 लिख दो यहाँ पर। अब ये एन वन अपॉन टू, एल की वैल्यू कितनी है बेटा, एल दिया हुआ है यहाँ पर 100 सेंटीमीटर यानी कि 1 मीटर। फिर रूट टी, टी की वैल्यू यहाँ पे टेंशन कितना दिया हुआ हमें, टेंशन दिया हुआ है 100 न्यूटन, और इसमें म्यू कितना दिया है, मास जो है वायर का वो 10 ग्राम दिया हुआ है, तो ten, ten power minus three divide by length कितना है 1 मीटर, तो ये म्यू की वैल्यू हो जाएगी। तो ये सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा, देखो 100 से 100 या 100 बाहर तो 50, तो एन ये टेन पावर माइनस टू तो हंड्रेड, हंड्रेड बाई टू यानी कि, अ, 50 is 800, तो ये हो जाएगा मेरे पास कट के 16 लूप। तो इसका मतलब एन की वैल्यू कितनी आएगी 16, तो 16 लूप बनेंगे यहाँ पे। 16 लूप मतलब ये फिफ्टींथ ओवरटोन में वाइब्रेट कर रहा है वायर, है ना। 16 लूप का मतलब 16 टाइम्स फ्रीक्वेंसी आना, मतलब कि कौन सा ओवरटोन है, तो 16 लूप का मतलब हो जाएगा फिफ्टींथ ओवरटोन या अधिस्वरक। तो हो सकता है वो ये भी पूछ सकते हैं, अब मान लो ओवरटोन पूछते तो ओवरटोन आता 15, ठीक है। तो ये अपना फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट होता है बच्चों, नोट करें। फिर उसके बाद आता है सिक्स क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन में आपको बोला है सॉलिड स्फीयर जिसका आर, रेडियस आर है और इसको बल्क मॉडुलस यानी कि आयतन प्रत्यास्थता गुणांक के है, सराउंड होता है लिक्विड में सिलेंड्रिकल कंटेनर में। तो एक सिलेंड्रिकल कंटेनर में आपने एक पिस्टन रख दिया यहाँ पर, है ना, जिसका मास एम और एरिया ए है। तो इसकी वजह से पिस्टन रखने के बाद जो एडिशनल प्रेशर आया इसकी वजह से, तो एडिशनल प्रेशर डेल्टा पी कितना क्रिएट हो जाएगा, वो हो जाएगा एम जी बाई एरिया। अब यहाँ अगर कोई स्फीयर रखा उस पर एडिशनल प्रेशर अगर आप लगाओगे तो एडिशनल प्रेशर की वजह से इसमें क्या होगा, कंप्रेशन होगा ना। तो हमें पता है बल्क मॉडुलस क्या होता है, minus of delta P upon delta V by V. अब हमें पता है कि डेल्टा we by we जो है वो काफी कम होता है, फ्रैक्शनल वाइज वैल्यू काफी कम आती है, सॉलिड स्फीयर में बहुत कम चेंज होते हैं परसेंटेज में देखें तो। तो यहाँ पर वॉल्यूम देखो क्या होता है, वॉल्यूम are की 3 पावर पे डिपेंड करता है। इसका मतलब डी वी अपॉन we हो जाएगा 3 times of D R upon R. ये एक छोटा सा कंसेप्ट और यूज करना था आपको बेटा। तो यहाँ पर देखो मैं इसको क्या लिखूंगा, अब ये हो जाएगा D V by D R, D V by V, इसको मैं लिख सकता हूं, है ना, इसको भी चाहो तो आप डीपी कर दो, है ना, DP 3 times of D R by R. Okay बेटा, और एक माइनस आता ही है। अब हमें पता है जब आप प्रेशर बढ़ाओगे तो रेडियस जो है वो कम होगी ना, तो यहाँ फ्रैक्शनल चेंज में जो माइनस आएगा वो नेगेटिव आएगा, माइनस की वजह से नेगेटिव चेंज आएगा। इसका मतलब क्या हुआ बेटा कि जो है ये किस चीज को शो कर रहा है, रेडियस की डिक्रीज होने को, तो बी के। अब डीपी कितना है, डीपी की वैल्यू डाल दो एम जी बाई एरिया, इतना प्रेशर चेंज किया आपने 3, और बी की वैल्यू क्या है के, तो ये हो जाएगा मेरे पास M G upon three A K. तो M G upon three A K कौन सा ऑप्शन है मेरे पास, ये ये मेरे पास सेकंड ऑप्शन जो है यहाँ पर बन जाएगा। ओके बच्चों, तो ये अपना यहाँ तक का जो काम है वो बिल्कुल सही चल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन सारे सही हैं, इजी टाइप के अभी तक। तो नोट करें बेटा इसको।
फिर इसके बाद अपना अगला क्वेश्चन आता है सेवंथ क्वेश्चन। सेवंथ क्वेश्चन में तो एक टिल्टेड कैपिलरी आपको दी- मतलब ऐसी वेरिएबल क्रॉस सेक्शन की कैपिलरी दी गई है और इस कैपिलरी के लिए आपको ये देखना है कि इसमें कितनी ऊंचाई तक ये जा रहा है और कंपेयर करते हैं अगर अपन नॉर्मल कैपिलरी अगर होती जिसकी रेडियस थ्रू आउट आर होती है ना, एक और ये बगल में कंटेनर बनाते हैं, तो जैसे मान लेता हूँ यहाँ पे जो ऊंचाई होती वो एच नॉट अगर होती तो एच नॉट कितना होता, और ये इसमें देखो इन्होंने बोला है कि अ, जीरो डिग्री यहाँ पे जो है वो कॉन्टेक्ट एंगल है ना, तो कॉन्टेक्ट एंगल जो है वो आपको जीरो डिग्री दिया है, बिल्कुल ठीक है। तो जीरो डिग्री कॉन्टेक्ट एंगल का मतलब लिक्विड का शेप कैसा रहेगा, एकदम ऐसे रहेगा ऐसा। तो यहाँ पर जो लिक्विड का शेप है वो ऐसे रहेगा ना, जीरो डिग्री कॉन्टेक्ट एंगल का मतलब यही होता है। तो अब इस केस में देखो जो इस पे ऊपर की तरफ फोर्स लगेगा सरफेस टेंशन की वजह से, वो नीचे की तरफ लगने वाले एमजी को बैलेंस करेगा ना। तो यहाँ पे इक्वेशन क्या हो जाएगी मेरे पास, T into two pi R is M G. भाई इक्विलिब्रियम में क्या होता है, जो इस कैपिलरी में जितना लिक्विड जा चुका होता है उसको कौन बैलेंस करता है, सरफेस टेंशन का फोर्स। तो T into two pi R rho area, area को मैं क्या लिखूंगा, पाई आर स्क्वायर, भाई थ्रू आउट इसमें रेडियस तो सेम है, अभी इस वाले सिस्टम के लिए बात कर रहा हूं मैं, इंटू एच नॉट जी, ठीक है। तो टी कितना हो जाएगा मेरे पास, यहाँ पर टी हो जाएगा रो, अब देखो क्या क्या कट रहा है, पाई से पाई, एक आर से एक आर, तो इस केस में आ जाएगा रो एच जी अपॉन टू और टी, उल्टा लिख दिया मैंने, रुको, यहां पर ये आ जाएगा मेरे पास एच आ जाएगा एच नॉट बराबर two T upon rho g R, ये आएगा। अब यहाँ पर रेडियस जो है देखो, यहाँ पर थ्रू आउट रेडियस सेम है ना, लेकिन यहाँ पे देखो जिस इंस्टेंट पे हाइट है वहां की रेडियस आपको आर दी गई है, तो ये रेडियस तो आपको आर दी गई, लेकिन ये वाली रेडियस आर डैश जो है वो तो आर से ज्यादा है। तो इस केस में अगर आप ओवरऑल एवरेज वैल्यू भी निकालते हो रेडियस की, तो एवरेज रेडियस भी यहाँ क्या आएगी, ज-, अ, ज्यादा आएगी आर से। अब अगर एवरेज रेडियस आर से ज्यादा आ रही है तो जो हाइट आएगी, देखो ये आर डिनोमिनेटर में आ रहा है ना, अगर एवरेज रेडियस आर से ज्यादा है तो इसका मतलब हाइट क्या होगी, इसका मतलब हाइट जो आएगी वो लेस देन आएगी एच नॉट से। तो यहाँ पे हाइट जो है वो लेस देन होगी two T upon rho g R से। मतलब अगर इस आर रेडियस की अपन एक कैपिलरी बनाते उसमें जितनी हाइट तक लिक्विड चढ़ता उससे कम हाइट तक चढ़ेगा, क्योंकि नीचे देखो इसका ज्यादा वॉल्यूम कवर हुआ है ना, इस वजह से। ओके बच्चों, तो नेरो ऊपर की रेडियस नेरो होने से क्या फोर्स तो कम लग रहा है, लेकिन लिक्विड नीचे ज्यादा इकट्ठा हो चुका है तो फिर हाइट कम बढ़ेगी फिर, है ना, सिंपल सा कंसेप्ट।
फिर आता है अपना अगला एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में देखते हैं आपको यहाँ पर एक मासलेस रॉड है, इसके सब्जेक्ट किया अपन ने एक फोर्स एफ और आपको इसमें ratio of tensile stress to at plane A and plane B आपको बताना है। तो देखो यहाँ पर बच्चों जैसे अपन बात करेंगे तो इस पे देखो P2 पे देखो, देखो कितना स्ट्रेस आएगा। स्ट्रेस जो 2 पे आएगा वो आएगा फोर्स बाई एरिया, पूरा फोर्स और एरिया क्रॉस सेक्शन का जो है वो ये वाला एरिया आ जाएगा। लेकिन जब हम बात कर रहे हैं इस वाले एरिया के लिए तो यहाँ पर देखो स्ट्रेस कैसे निकालेंगे भाई, फोर्स तो अपन ने ऐसे लगाया ना, तो इस फोर्स का कौन सा कंपोनेंट आएगा, स्ट्रेस 1 आ जाएगा मेरे पास फोर्स का कॉस 60 कंपोनेंट। और ये जो एरिया है देखो इस एरिया का अगर मैं कॉस कंपोनेंट लेता तो ये वाला एरिया आता ना, तो इस एरिया को मैं मान लेता हूँ A1 और इस एरिया को मान लेता हूँ A2। तो A2 मेरे पास क्या हो जाएगा, A1 का कॉस 60 कंपोनेंट। तो A1 कितना हो जाएगा बेटा, A2 upon cos 60, और A2 कितना है मेरे पास, A, A2 को तो अपन ने A बोला हुआ है ना, और कॉस 60 यानी कि 1/2 यानी कि A1 कितना हो जाएगा मेरे पास 2a। तो यहां पर मैं लिख दूंगा 2a। अब यहां पर ही हो जाएगा F बटा दो और 2a पहले से है, तो देखो जो स्ट्रेस 2 पे आ रहा है और जो स्ट्रेस 1 पे आ रहा है उसका रेशियो क्या आ जाएगा, इसका जब आप रेशियो लोगे तो रेशियो आ जाएगा मेरे पास one S two four, one S two four मतलब कि मेरा कौन सा ऑप्शन सही है बेटा, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ सही है। फिर आता है नेक्स्ट होमोजीनियस सिलेंडर जिसकी लेंथ एल एच बाई टू से कम है, cross section area A by five है, यहाँ ए जो है वो ऑलमोस्ट इस पूरे कंटेनर का एरिया होगा, उसका वन बाई फाइव है। फ्लोट ये इस तरह से करता है कि एक्सिस वर्टिकल और लिक्विड लिक्विड इंटरफेस में with L by four in denser liquid. अब इसकी जो एल बाई फोर लेंथ है ना वो तो डेंसर लिक्विड में है, और three L by four length जो है वो हल्के वाले लिक्विड में। तो देखो इसमें नेट फोर्स एम जी तो बैलेंस हुआ होगा ना, तो एम जी बैलेंस करने के लिए देखो थोड़ा सा एफ वन पॉइंट फोर्स ये लगाएगा, इधर से एफ टू ये लगाएगा, और ये दोनों मिलकर के क्या करेंगे बच्चों, एम जी को बैलेंस करेंगे, है ना। तो यहां पर कंडीशन क्या हो जाएगी कि एम जी बैलेंस होगा एफ वन से और एफ टू से। एम जी क्या हो जाएगा मेरे पास, एम जी मैं इसकी डेंसिटी मान लेता हूँ rho L into A by five, इसका area G. F one point force, देखो एफ वन के लिए कितना वॉल्यूम है, इसका जो तो वॉल्यूम था उसका तीन, अ, थ्री फोर्थ वॉल्यूम है ना, तो इस वॉल्यूम को मैं पूरा केवल वी लिख देता हूँ, चलो, है ना। तो यहाँ पे रो वी जी, यहाँ आ जाएगा डेंसिटी डी, एफ वन के लिए यहाँ पर आ जाएगा density D, three by four volume जो है इस लिक्विड के अंदर है, और यहाँ पर एफ टू कितना हो जाएगा टू डी, और ये वी बाई फोर वॉल्यूम इस लिक्विड के अंदर है जी। तो यहाँ पर वी जी तो कट जाएगा सब जगह से, तो ये मेरे पास रो क्या हो जाएगा बेटा three D by four plus two D by four यानी कि फाइव डी बाई फोर। तो ये मेरा सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। सिंपल सा आपको बॉयंसी का कंसेप्ट लगाना था इस केस में। ओके बच्चों, फिर आता है next tenth question. Tenth question में देखें आप, आपको एक लिक्विड जो फिल किया है स्फेरिकल कंटेनर में रेडियस are में टिल हाइट एच, इस पोजीशन पे सरफेस का जो एज है वो ऑल्सो यहाँ पे वो खुद हॉरिजॉन्टल दिया है। अब देखो ये अपन थोड़ा सा डायग्राम को बड़ा करते हैं एक बार। ये आपको स्फेयर गिवन है, ये इसमें लिक्विड गिवन है और ये इसका सेंटर अपन मान लेते हैं ना। अब ये इसका सेंटर जो है, यहां से देखो जब आप लाइन खींचोगे ना एक इस पे रेडियस, तो रेडियस, अब देखो कंटेनर अगर मैं इसको देखूं तो कंटेनर की दीवार से जो एंगल बनता है उसको अपन क्या बोलते हैं, कॉन्टेक्ट एंगल बोलते हैं, थीटा। तो ये मेरे पास थीटा है। अब सोचो अगर ये एंगल थीटा है, है ना, ये एंगल अगर मान लो ये पॉइंट को मैं एकदम यहां लेके आ जाऊं तो ये एंगल जीरो हो जाएगा। तो जितना यहाँ एंगल बनेगा, अगर सोचो मैं जस्ट डायमीटर तक आता तो एंगल 90 रहता, तो जितना ये थीटा होगा उतना ही ये भी थीटा होगा। ये चीज समझ में आ पा रही है आपको? भाई यहाँ कॉन्टेक्ट एंगल थीटा है ना, तो थीटा इस तरह से कि यहाँ पे जो एंगल बन रहा है इस पे एक टेंजेंट खींचो। देखो आप इस पे अगर आप एक टेंजेंट बनाओगे तो वो टेंजेंट से, ये जो टेंजेंट होती है है ना, ये कंटेनर की दीवार वाली टेंजेंट है और ये लिक्विड लेवल है, तो कंटेनर और लिक्विड के बीच में जो एंगल होता है वो कॉन्टेक्ट एंगल होता है थीटा। अब ये अगर थीटा है, ये टोटल 90 है, तो ये कितना बचेगा बेटा 90 माइनस थीटा, क्योंकि टेंजेंट जो होती है वो रेडियस के परपेंडिकुलर होती है। ये अगर थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, और ये 90 माइनस थीटा है तो ये वापस थीटा हो जाएगा। तो इस ट्राइंगल को देखना आप, खाली ये ट्राइंगल को देखो, ये थीटा है, ये कितनी है बेटा, ये है आर माइनस एच, क्योंकि ये हाइट तो ऑलरेडी एच आपको दी गई थी ना, तो ये हो जाएगी आर माइनस एच, और ये डिस्टेंस कितनी है आर। तो इस ट्राइंगल में कॉस थीटा कितना हो जाएगा मेरे पास, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो थीटा कितना हो जाएगा इससे कॉस इनवर्स, तो ऑप्शन देख लेते हैं डायरेक्ट लिखे तो क्या, cos inverse R minus H upon R. तो ये देखो इजीली यहाँ पे केवल आपको कंसेप्ट क्या यूज करना था, कॉन्टेक्ट एंगल से आप ये एंगल निकाल लो बस, उसके बाद पूरा ज्योमेट्री लगानी है। ओके बच्चों, तो ये अपने सिंगल चॉइस वाले क्वेश्चन थे, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने यहाँ तक तो कोई मिस्टेक नहीं की होगी। अब आ जाते हैं हमारे हम पैराग्राफ वाले क्वेश्चंस पे।
अगला अपना क्वेश्चन आता है, uniform rope of mass point one और लेंथ इतना है, ट्रांसवर्स वेव इसमें अपन ने प्रोड्यूस की है ना। तो अब ये बोल रहे हैं कि अनुप्रस्थ तरंग का वेग तनाव पर निर्भर करता है, तनाव परिवर्तनशील होगा यदि रस्सी का द्रव्यमान जो है वो आपको गिवन है। मतलब रस्सी का द्रव्यमान अगर आपको दिया हुआ है, रस्सी मास वाली गिवन है, तो टेंशन वेरी करेगा, तो स्पीड भी वेरी करेगी, कोई दिक्कत नहीं, तो इन्फॉर्मेशन है खैर, है ना। अब यहाँ पर इस केस में आपको सबसे पहले देखें, ये यहाँ पर जो पल्स है, देखो अपन ने इसका नोट्स में इस क्वेश्चन को करा हुआ है, तो उस क्वेश्चन में अपन ने बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, इसका फॉर्मूला कितना आता है यहाँ पे स्पीड का, यहाँ पे स्पीड का फॉर्मूला आता है root two G, sorry root G X, ये अपना फॉर्मूला आता है ना स्पीड का। तो इस केस में पॉइंट फाइव पे आपको डिस्टेंस बताना है, तो पॉइंट फाइव मीटर पे डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, तो यहाँ पर पहले वाले पार्ट में जी की वैल्यू डालो आप, कितना आ जाएगा nine point eight into five, point five है ना, तो पॉइंट फाइव। तो इसको मैं ऐसा करता हूं, देखो नाइन पॉइंट, अब यहाँ कैलकुलेशन में अपन अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं क्या, देखो नाइन, नाइन पॉइंट एट की जगह टेन लिख देता हूँ अप्रोक्सीमेटली, है ना। अब मैं अप्रोक्सीमेशन कर रहा हूँ, ऑप्शन दूर दूर है इसलिए, तो इसको लिख देता हूँ आधा, तो ये कितना हो जाएगा रूट फाइव, रूट फाइव। अब रूट फाइव की होती है टू पॉइंट टू थ्री सिक्स, तो टू पॉइंट टू थ्री सिक्स के बजाय पास का ऑप्शन कौन सा दिख रहा है मुझे, फर्स्ट ऑप्शन। तो नाइन पॉइंट एट रखने पे वो फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है उसमें, है ना, इसका मतलब। तो अपन यहाँ पे अप्रोक्सीमेशन से अपना काम चलाएंगे, एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। कब करते एग्जैक्ट कैलकुलेशन, जब वो बोलते two point two one, two point two two, two point two three इस तरह से, पर इतने पास का ऑप्शन जनरली नहीं दिए जाते। ओके बच्चों, तो ये इलेवेंथ क्वेश्चन हो गया। फिर इसमें ट्वेल्थ क्वेश्चन में पूछा है कि रस्सी को टोटल कितना टाइम लगेगा, तो टोटल टाइम का फॉर्मूला अपने पास क्या था बेटा, टोटल टाइम था मेरे पास two root L by G. Two root L by G में देखो यहाँ पर एल कितना दिया आपको टू पॉइंट फोर फाइव, जी की वैल्यू नाइन पॉइंट एट आपको लेने को बोला आप तो, ठीक है। तो इसको अब मैं यहाँ पर टू पॉइंट फोर फाइव से ये चार बार कट रहा है, फिक्स चार बार कट रहा है ना, तो ये जाएगा टू बाई टू यानी कि एक सेकेंड, तो इसका आंसर हो जाएगा मेरे पास एक सेकेंड। तो जो पहले वाला था उसका ही फर्स्ट था, इलेवंथ का ही फर्स्ट और ट्वेल्थ का ही फर्स्ट, है ना। तो ये दोनों सॉल्यूशन आपके सामने है, नोट करें बच्चों। फिर आता है पैराग्राफ टू। पैराग्राफ टू में आपको एक साइफन का कंसेप्ट है, जैसे अपन कई बार किसी कंटेनर से, जैसे मान लो ऊंचाई पे टंकी आपको पानी निकालना है, तो आप क्या उसमें नली डालते हो, नली डाल के से मुंह से फिर उस नली में से हवा खींचते हो, तो फिर पानी उसमें से आना शुरू होता है। स्ट्रो का कंसेप्ट भी सेम होता है, अपन जब कोई भी कोल्ड ड्रिंक पीते हैं स्ट्रो डाल के, सेम कंसेप्ट, और वही साइफन का कंसेप्ट भी होता है। तो जो नली डाल के पानी निकालते हैं ना अपन ऊंचाई से, तो उसी को साइफन कंसेप्ट बोलते हैं। कई बार मैकेनिक जो होता है गाड़ियों की टैंक से पेट्रोल निकालता है, वो ऐसे ही निकाला जाता है फिर, है ना, एक नली उस टैंक में डालो और उससे फिर हवा खींचो तो वो पेट्रोल जो है बाहर आता है, है ना। तो ये सेम कंसेप्ट यहाँ होता है। अब ये बोल रहे हैं कि पहले तो आपको बतानी है स्पीड जो है वो कितना होगी साइफन से जो लिक्विड निकलेगा। तो मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पर एक पॉइंट जो है ना वो यहाँ मान लेता हूँ ए पॉइंट है ना, और इस पॉइंट को नाम देता हूँ अपन डी पॉइंट। चलो ए पॉइंट पे प्रेशर, अब इसी को मैं रेफरेंस लाइन यहाँ मान लेता हूँ इसके लिए, ये मैंने रेफरेंस लाइन यहाँ मान ली, ठीक है। अब इस रेफरेंस लाइन से देखो मेरे पास बर्नौली इक्वेशन क्या कहती है, P A plus rho g H A plus half rho V A square, यहाँ आ जाएगा P D rho g H D half rho V square, ठीक है, आ गया। अब इस केस में पी ए और पी डी, अब पी ए कितना हो जाएगा इस केस में, पी हो जाएगा मेरे पास पी नॉट, ए पॉइंट की हाइट यहां से कितनी, चार और एक पांच मीटर, तो ये हो जाएगा रो जी फाइव। देखो जब यहां से लिक्विड बाहर निकलेगा तो ये एरिया काफी कम है इस पूरे कंटेनर के मुकाबले, तो कंटेनर के मुकाबले अब ए पॉइंट पे जो एरिया है वो तो काफी ज्यादा है ना लिक्विड का डी पॉइंट के मुकाबले। इसका मतलब जो ए पॉइंट पे लिक्विड लेवल नीचे जाने की रेट वो काफी कम होगी, तो V A less less than होगा वी डी से, इसको मैं ऑलमोस्ट जीरो मान सकता हूं ना, तो यहाँ इस पूरे फैक्टर को आपने जीरो लिख दिया। डी पॉइंट पे प्रेशर, अब डी पॉइंट भी देखो एटमॉस्फेयर में तो है, डी पॉइंट जस्ट लिक्विड जब बाहर निकला तब का पॉइंट है, तो यहाँ प्रेशर कितना हो जाएगा P naught rho g H D, भाई मैंने इसी को रेफरेंस माना है तो डी पॉइंट की हाइट रेफरेंस से कितनी है, जीरो है, और हाफ रो वी स्क्वायर। अब यहाँ पर ये पी नॉट से पी नॉट खत्म, तो ये हाफ रो, सॉरी ये आ जाएगा rho g five half rho V square, V D लिख दो चाहो तो, है ना। तो ये रो से रो खत्म, two g five is V, तो ये हो जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड का कितना आ जाएगा आंसर टेन। तो यहाँ पर जो साइफन से लिक्विड निकलेगा उसकी स्पीड कितनी है टेन। सिंपल यहाँ बर्नौली इक्वेशन की इक्वेशन आपको यूज करनी है, है ना, तो आपका आंसर आ गया। देखो जब भी कंफ्यूजन हो ना, बिल्कुल बेसिक इक्वेशन पे चले जाओ, कई लोगों को पता नहीं चला होगा यहाँ वेरिएबल क्रॉस सेक्शन नहीं है, जो जनरली बर्नौली इक्वेशन का एक कॉमन सा डायग्राम ऐसा वाला होता है, कई लोग उसी से फेमिलियर है। तो ये क्वेश्चन इसलिए ताकि आप बस बेसिक इक्वेशन यूज करना सीखो किसी भी कंडीशन में। ओके बेटा, फोर्टीन आता है अपने, फोर्टीन में आपको क्या पूछा है इन्होंने, बी पॉइंट का प्रेशर पूछा है। तो यहाँ तक तो समझ में आ गया ना, थर्टीन का सॉल्यूशन नोट कर लो एक बार, फिर मैं बोर्ड इरेज करूंगा, है ना। ये थर्टीन का सॉल्यूशन है। अब अपना आता है फोर्टीन। फोर्टीन में आपसे पूछा है बी पॉइंट का प्रेशर। अब बी पॉइंट का प्रेशर देखो, यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना, इस ट्यूब का थ्रू आउट एरिया सेम है, तो एरिया सेम है इसका मतलब ट्यूब एरिया सेम इसका मतलब जो लिक्विड की स्पीड है, बी पॉइंट पे स्पीड देखो लिक्विड की, तो वो उतनी आएगी जितनी सी पॉइंट पे और जितनी डी पॉइंट पे, और ये स्पीड कितनी है 10। तो ये ध्यान रखना क्योंकि एरिया सेम है तो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। तो यहाँ प्रेशर एट बी पॉइंट आपको बताना है, बी पॉइंट पे प्रेशर बताना है, तो बी पॉइंट यहाँ पे है ना। अब इस बी पॉइंट पे प्रेशर बताने के लिए मैं एक रेफरेंस पॉइंट कौन सा ले लेता हूँ, ए को ले लूँ वापस वही, तो मैं ए को रेफरेंस लेता हूँ तो मैं रेफरेंस लाइन यहाँ डाल देता हूँ, बी पॉइंट उससे ऊपर है ना इसलिए। तो अब इस केस में P A plus rho G H A half rho V A square P B rho G H B half rho V B square. अब इसमें रो ए कितना हो जाएगा मेरे पास, पी ए तो देखो पी नॉट है, इसकी हाइट अपन ने जीरो मानी रेफरेंस, ये चीज अपन ने पूरी जीरो मान रखी है वी ए को, भाई ये चीज तो पूरी जीरो मान ही ली ना अपन ने। फिर पी बी हमें बताना है, rho G H B, H B कितना है बेटा, ए से बी की हाइट है 1.5 मीटर बस, और हाफ रो टेन स्क्वायर। इससे पी बी कितना आ जाएगा मेरे पास, इससे पी बी आ जाएगा rho G sorry P naught minus rho G 1.5 plus half rho ten square. तो ये हो जाएगा, देखो पी नॉट कितना दिया है 1.1 टेन टू दी पावर 5 दिया हुआ है, माइनस ये कितना हो जाएगा, जी की वैल्यू 10 तो 15 रो, ठीक है, और ये हो जाएगा 50 रो, तो 50 और 15 कितना हो जाएगा, इसको मैं ऐसा करता हूँ 101 इंटू टेन पावर थ्री कर देता हूँ, माइनस ये कितना हो जाएगा 65 इंटू रो, तो ये हो जाएगा 101 65 इंटू रो की वैल्यू कितनी गिवन है 900, तो ये 900 रख दो। तो इस केस में आपके पास यहाँ पर 101 65 into point nine, ten to the power three को बाहर निकाल दो। अब 65 का पॉइंट नाइन कितना होता है, 65 का पॉइंट वन होता है 6.5, 6.5 कम करोगे तो 58.5 आ जाएगा। अब 58.5 आप इसमें से माइनस करोगे तो कितना बचेगा बेटा ये? सोचो अगर 100 में से माइनस करते 41.2 होता तो ये 42.5 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 42.5 इंटू टेन टू दी पावर तीन, यानी कि 4.25 into ten to the power four. तो मेरा यहाँ कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बेटा, 14 का अपना ऑप्शन आ जाएगा फर्स्ट। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? तो नोट करें इसको।
फिर इसके बाद इसी में आपको फिफ्टींथ का सोल्यूशन, सिक्सटीन, सी पॉइंट पे पूछा, अब सी पॉइंट पे बताना है तो सी पॉइंट में देखो बी पॉइंट तो ऊपर था ना रेफरेंस के, सी पॉइंट रेफरेंस से नीचे, रेफरेंस से नीचे तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर हाइट जो है उसको नेगेटिव लिखूंगा। तो केवल मुझे अब यहाँ पर ये चीज करनी है, यहाँ लिख दो सी, यहाँ भी लिख दो एच सी, और ये कितना है माइनस वन है ना, नीचे की तरफ जा रहे हैं इसलिए भाई रेफरेंस से नीचे, इसलिए हाइट को नेगेटिव लिखा मैंने ना, और ये वापस बाकी सब कुछ सेम है, इधर सी लिख दो तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास P naught minus of rho g कितना है वन, ये माइनस और आएगा यहाँ पर एक पहले से जो जी की एच की वजह से आया था ना वो माइनस भी लिखो, तो ये मेरे पास आ जाएगा फाइव, ये कितना मेरे पास टेन रो माइनस में, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी रो, तो फोर्टी रो को मैं माइनस करूंगा तो ये आ जाएगा फोर्टी इंटू नाइन हंड्रेड, कितना हो जाएगा ये? थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स को माइनस करेंगे यहाँ से, अब थर्टी सिक्स माइनस होगा तो एक सौ एक में से थर्टी सिक्स आप माइनस हो, सौ में से करते हो सिक्सटी फोर बचता, तो यहाँ सिक्सटी फाइव बच जाएगा, तो ये हो जाएगा मेरे पास सिक्सटी फाइव, है ना, सिक्सटी फाइव यानी कि सिक्स पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा six point five into ten power four, तो ये मेरा सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट है, ठीक है। तो फिफ्टीन का मेरा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। ओके बच्चों, तो कंसेप्ट सेम है, बी के लिए आपको हाइट ऊपर लेनी थी और सी के लिए आपको हाइट नीचे लेनी थी। ओके बच्चों, नीचे मतलब नेगेटिव। तो ये अपना यहाँ पर जो सिंगल चॉइस वाला पार्ट है वो कंप्लीट होता है। अब आते हैं हम मोर देन वन चॉइस पे। तो मोर देन वन चॉइस में आपको यहाँ पर एक मेटेलिक वायर दिया हुआ है एल लेंथ का, जिसको दो रिजिड सपोर्ट के बीच में हम रखते हैं। वायर का अपन कूल करते हैं टेम्परेचर टी से, है ना, टी यहाँ डिफरेंस है बेसिकली, और बाकी सब चीजें आपको दी गई है। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन बताना है। देखो थर्मल एक्सपेंशन और जो अपना वेव कंसेप्ट है दोनों एक साथ यूज कर रहे हैं। एक वायर को अगर आप, है ना, आपने वायर को ऐसे बांध दिया रखा है, है ना, ये एक वायर इस तरह से बांधा हुआ है, अब आप इसको कूल करते हो तो देखो इसकी में क्या होता है, जो यहाँ पर कूल करने की वजह से जितना डिफरेंस आएगा, सोचो कूल होता तो वायर सिकुड़ता, तो सपोर्ट ने वापस खींचा होगा, इसका मतलब डेल्टा एल जो होगा टेम्परेचर की वजह से जो आया होगा उतना ही इतनी लंबाई में डिक्रीमेंट होगा क्योंकि आपने टेम्परेचर कम किया। फिर इतना ही इंक्रीमेंट किसकी वजह से आ जाएगा, सपोर्ट की वजह से भी आ जाएगा।
तो ये तो टेम्परेचर वाला डिफरेंस से क्या होता है, L alpha delta T, delta theta लिख देता हूँ, टेम्परेचर चेंज है ना। और यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा F L upon A Y. Support की वजह से डेल्टा एल अगर चेंज आया तो उसको अपन ऐसे लिखेंगे। एफ क्या है फिर इसमें टेंशन हो जाएगा एफ, तो यहाँ से एफ हो जाएगा A Y alpha delta theta, और डेल्टा थीटा को अपन क्या लिखेंगे, ए वाई अल्फा टी। ये तो आ गया फोर्स, ये ध्यान रखना फ्रीक्वेंसी नहीं है, फोर्स है। फोर्स मतलब कि बेसिकली इतना टेंशन आएगा वायर में। अब टेंशन आ गया, अब फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन आप कैसे बताओगे? फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन होता है one upon two L root of T by mu, यही होता है। तो one upon two L, T की वैल्यू यानी कि force A Y alpha T. अब म्यू कैसे लिखते हैं बेटा? म्यू अपन लिखते हैं रो इंटू एरिया से, तो ये हो जाएगा रो इंटू एरिया। क्या कट रहा है इसमें? एरिया तो कट गया, तो one upon two L Y alpha T. तो यहाँ पर ये मेरे पास फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ रही है। अब देखते हैं कि फ्रीक्वेंसी जो है उसमें क्या डिपेंडेंसी पूछी है। तो frequency of oscillation is proportional to, अब यहाँ फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन जो है वो देखो रूट वाई पे डिपेंड कर रहा है, बिल्कुल ठीक है, रूट टी पे डिपेंड कर रहा है, ये भी ठीक है, अल्फा अपॉन रो आ रहा है, ये भी ठीक है, और वन अपॉन एल आ रहा है, ये भी ठीक है। तो यहाँ पे केवल ये फॉर्मूला आपको लाना है, उसके बाद आपके चार ऑप्शन जो है वो सही हो जाएंगे, है ना। फिर आपको केवल फॉर्मूला से क्रॉस चेक करना है। ओके बेटा, सेकेंड आता है अपने पास फॉल्टी बैरोमीटर का कंसेप्ट। देखो फॉल्टी बैरोमीटर क्या होता है, उसके लिए हमें बैरोमीटर का बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए। बैरोमीटर जो होता है उसमें हम प्रेशर की वजह से, भाई बाहर प्रेशर ज्यादा होता है और एयर जो होती है उसको पूरा निकाल देते हैं बैरोमीटर ट्यूब में से, तो ऊपर जो बैरोमीटर में जो मरकरी जिस लेवल तक जाता है उसके ऊपर क्या होता है, वैक्यूम होता है। तो वैक्यूम अगर है इसका मतलब वो सही बैरोमीटर है, और अगर वैक्यूम नहीं है, हवा ट्रैप हो चुकी है अंदर, या मान लो मरकरी की वेपर बन जाए तो वो अपना प्रेशर क्रिएट कर देगी, तो उसको अपन बोलते हैं फॉल्टी बैरोमीटर। तो सबसे पहले अपन यहाँ पर एक नॉर्मल बैरोमीटर बनाते हैं, जो अपना सही बैरोमीटर होता है उसकी बात कर लेते हैं पहले तो, है ना। तो इसमें आपने यहाँ देखो मरकरी को आप कुछ हाइट तक लेके जाओगे, पी नॉट प्रेशर की वजह से मान लिया मरकरी जो इसमें कुछ हाइट तक राइज करेगा, मान लिया मरकरी जो है वो इतनी हाइट तक राइज करेगा, ठीक है। अब ये जो हाइट है ये मान लो नॉर्मल बैरोमीटर के लिए आती है, है ना, और यहां हमेशा क्या होता है, वैक्यूम, ठीक है। ये अगर वैक्यूम है तो इसका मतलब ये सही बैरोमीटर है, इसमें कोई आपको एरर नहीं मिलेगी रीडिंग में। लेकिन अगर दूसरा बैरोमीटर हम यूज करें और उस बैरोमीटर में मान लो यहां थोड़ी सी हवा ट्रैप हो जाए, मान लो मरकरी के ऊपर, ये मरकरी मान लो कुछ लेवल तक चढ़ा है, तो देखो अगर हवा ऊपर ट्रैप हो चुकी है, देखो वैक्यूम है तो वैक्यूम तो कोई प्रेशर क्रिएट करेगा नहीं, तो फिर सारा का सारा जो बाहर से पी नॉट लग रहा है उसको मरकरी को बैलेंस करना पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पे हवा ट्रैप हो चुकी है थोड़ी बहुत, तो वो हवा जो है वो अपना प्रेशर लगाएगी, तो फिर मरकरी को अब कम हाइट तक जाना पड़ेगा ना। फिर इस केस में एच डैश जो है, अब देखो इक्वेशन कैसे बनाओगे, यहां से बाहर से लग रहा है पी नॉट, तो यहाँ पी नॉट क्या हो जाएगा, रो जी एच, और यहां बाहर से लग रहा है पी नॉट, उसको कौन कौन बैलेंस करेगा, इसको बैलेंस करेगा पी नॉट बराबर rho g H dash plus P, जो एयर का है उसको अपन पी डैश मान लेते हैं। सपोज करो एयर का प्रेशर कितना है, पी डैश है, तो यहां पर अब देखो पी डैश तो जीरो नहीं है ना, इसका मतलब एच डैश जो है वो एच से कम आएगा, तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि एच डैश पी डैश जो है वो जीरो से ज्यादा होगा, इसका मतलब जो है वो H dash less than H आएगा। तो जो फॉल्टी बैरोमीटर होता है उसमें हमेशा रीडिंग जो है वो एक्चुअल से कम आती है, तो बेसिक कंसेप्ट हो गया। अब यहाँ पर जैसे मैं मान लेता हूं कि कोई बैरोमीटर में आपने एच डैश रीडिंग आ रही है, तो एच डैश रीडिंग की अपनी इक्वेशन ये बन जाएगी। अब अपन यहाँ पे अगर हवा का कंसेप्ट देखते हैं कि हवा जो है वो कितना प्रेशर लगा रही है, तो हवा का प्रेशर क्या हो जाएगा, देखो पी डैश यहाँ पर जो है हवा अब यहाँ पे कितना प्रेशर लगाएगी, तो P dash V air, air मतलब या तो इसी की वेपर होगी या फिर हवा होगी, है ना। मान लो आप पूरी तरह से वैक्यूम नहीं कर पाए तो ये हो जाएगा एनआरटी, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा पी डैश वी क्या हो जाएगा एरिया, अब टोटल लेंथ में मान लेता हूं एल रही होगी, है ना, और इसकी रीडिंग अपन ऐसा करते हैं एल माइनस एच डैश, ये ये क्या हो जाएगा एन आर टी, ठीक है। अब यहां पर जैसे मान लो मैं दो इक्वेशंस बनाता हूं, तो दो इक्वेशंस कैसे बनेगी इस केस में, पहली इक्वेशन ये है मान लो, दूसरी इक्वेशन अगर मान लो मैं कोई दूसरी रीडिंग लेता हूं तो इस केस में मान लो पी डबल डैश और एच डबल डैश रीडिंग आती है, तो दूसरी इक्वेशन आ जाएगी मेरे पास। अब यहाँ पे पी डैश को मैं कैसे लिखूंगा, पी डैश यहां से अब मैं निकालूंगा तो पी डैश आ जाएगा मेरे पास rho g, sorry P naught minus rho g H dash. P naught को मैं क्या लिखूंगा, rho g H minus rho g H dash is P dash, ठीक है। तो पी डैश ही हो जाएगा मेरे पास Rho g H minus H dash. H minus H dash क्या है, कॉरस्पॉन्डिंग रीडिंग का डिफरेंस है कि जो एक्चुअल की रीडिंग आ रही है और जो अपने बैरोमीटर की रीडिंग आ रही है उसका डिफरेंस कितना है, वो डिफरेंस, और ये पी डैश। तो इस प्रकार से मैं अब दो इक्वेशंस बनाता हूं। देखो यहां से पी डैश को मैं क्या लिख सकता हूं इस तरह से। तो अब जब दूसरी केस में जब आप दूसरा, अ, कोई दूसरी रीडिंग नोट कर रहे हो तो उस केस में क्या आ जाएगा यहाँ पर, अब दूसरा पी डैश जो आएगा वो आएगा मेरे पास रो जी, ये इसको एच वन मान लेता हूं, है ना, एच वन रीडिंग मान लो ये आ रही होगी, तो ये एच वन, तो दूसरी आ जाएगी H two minus H double dash, ऐसे आएगा। और इधर से पी उसी टाइम पे जो पी डबल डैश आएगा सेकंड केस में, है ना, ये सेकंड केस के लिए लिखा मैंने, तो फर्स्ट केस की इक्वेशन, सिमिलरली सेकंड केस की इक्वेशन ऐसे लिख दी मैंने, है ना। और सेकंड केस के लिए पी डबल डैश कैसे लिखोगे, मान लिया उस टाइम पे ये जो रीडिंग है वो एच डबल डैश आ रही है, तो एन आर टी। इन दोनों इक्वेशंस को अगर आप डिवाइड करते हो तो यहां से देखो P dash upon P double dash कितना आएगा, H one minus H dash, H two minus H double dash. और यहां से इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करते हो तो P dash upon P double dash कितना आएगा, देखो टेम्परेचर यहाँ चेंज नहीं हुआ, एन आर टी, टी वाला फैक्टर सेम है ना, तो ये आ जाएगा मेरे पास L minus H double dash L minus H dash. अब यहां पर ये इक्वेशन वन और इसको इक्वेशन टू बोल देते हैं। तो इस इक्वेशन वन और टू को अपन कंपेयर करें तो अपन ऐसे लिख सकते हैं H one minus H double dash H two minus H double dash, sorry H dash है ना ये तो, और ये हो जाएगा L minus H double dash और एल माइनस एच डैश। इसको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो L minus H dash H one minus H dash और L minus H double dash और H two minus H double dash. ये एच टू और एच डैश क्या है, एच वन और एच डैश क्या है, एच वन और एच टू तो है नॉर्मल बैरोमीटर की, सही बैरोमीटर की रीडिंग, और एच डैश और एच डबल डैश क्या है, जो फॉल्टी बैरोमीटर उसकी रीडिंग। तो ये बेसिकली लेंथ की डिफरेंस है, ये तो ये तो जो हाइट का डिफरेंस है वो है ना। तो ये आ जाएगा L minus H dash into difference one delta H one, और इधर से आ जाएगा L minus H double dash delta H two. तो हम ये बोल सकते हैं एल माइनस एच और डेल्टा एच जो है वो कांस्टेंट आएगा। तो ऐसा अपन कंसेप्ट अब यहाँ बना सकते हैं। तो L minus H dash delta H जो है L minus H delta H is constant. ये फॉल्टी बैरोमीटर का कंसेप्ट होता है, इसको आप, आप चाहें तो डायरेक्ट याद रखें, है ना। तो ये फॉल्टी बैरोमीटर का कंसेप्ट है, पूरी थ्योरी मैंने यहाँ समझा दी। अब अपन यहाँ पे अपने डेटा पे आते हैं। देखो इन्होंने डेटा क्या दिया है कि ट्रू बैरोमीटर की जब रीडिंग 73 है तो इसकी रीडिंग कितनी है 769। तो यहां पर देखो 73 है तो L माइनस सिक्सटी नाइन और 73 माइनस सिक्सटी नाइन का डिफरेंस। इधर से दूसरे केस में क्या आ रहा है, जब इसकी रीडिंग 70 फॉल्टी वाले की तो ट्रू वाले कितनी है 75, तो L minus seventy, seventy five minus seventy, यही तो अपन ने लिखा था। तो अपन यहाँ पर देखो डिफरेंस को देख रहे हैं तो ये हो जाएगा मेरे पास L minus seventy, seventy five minus seventy. तो ये L क्या है, फॉल्टी बैरोमीटर की टोटल लेंथ है ना। तो इस केस में अपना ये आ जाएगा L minus sixty nine into four, L minus seventy into five. कोई कंफ्यूजन? तो देखो यहाँ पे ये फाइव है, ये फोर है, तो इसको फाइव और इसको फोर होना पड़ेगा। इसका मतलब सॉल्व करने पे ये L आ जाएगा सेवेंटी फोर। इसका मतलब जो फॉल्टी बैरोमीटर है उसकी लेंथ कितनी है, सेवेंटी फोर है। तो ये मेरा कौन सा ऑप्शन सही है बेटा, इसका फर्स्ट ऑप्शन जो है फॉल्टी बैरोमीटर का वो सही आ रहा है। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन तो हो गया सही। कोई कंफ्यूजन? तो सेकंड गलत हो गया फिर। अब जब ये दो, एक और केस उन्होंने दिया है कि जब रीडिंग ट्रू बैरोमीटर की सेवेंटी है तो फॉल्टी बैरोमीटर की sixty one point one, seventy one point one आएगी। इसको भी अपन इसी कंसेप्ट से चेक करते हैं। तो देखो मैं एक डेटा चेंज कर देता हूं बस। अच्छा इसका मल्टीपल अब कितना आएगा, देखो L माइनस सिक्सटी नाइन ये कितना आ रहा है, तो ये कांस्टेंट जो आ रहा है ये हमेशा कितना आएगा फोर इंटू फाइव या फाइव इंटू फोर। तो इस कांस्टेंट की वैल्यू अपना जो गिवन केस है उसमें ट्वेंटी आएगी, है ना भाई। ये कांस्टेंट आएगा ना, L माइनस एच और डेल्टा एच का मल्टीपल वो हमेशा कांस्टेंट है, तो ये मल्टीपल हमेशा ट्वेंटी आना चाहिए हर केस में, बैरोमीटर चेक की जाए कौन सी रीडिंग ले लो। तो अब यहाँ पर हमेशा ट्वेंटी का मल्टीपल आना चाहिए। अब चेक करते हैं अपन, जब ये बोल रहा है कि सेवेंटी रीडिंग है फॉल्टी की तो बैरो सेवेंटी फॉल्टी ट्रू की रीडिंग है, तो फॉल्टी वाले कितनी है सिक्सटी वन, तो डिफरेंस देखो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा L minus sixty seven point one, seventy minus sixty seven point one, ये ट्वेंटी आना चाहिए डिफरेंस। देख लो क्या ट्वेंटी आ रहा है क्या, तो ये आ रहा है मेरे पास seventy four minus sixty seven point one और ये हो जाएगा मेरे पास टू पॉइंट नाइन। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरे पास सात तो छः पॉइंट नौ लगभग और टू पॉइंट नाइन। तो, तो ये अप्रोक्सीमेशन में ऑलमोस्ट ट्वेंटी आ रहा है, ट्वेंटी आ रहा है। इसका मतलब देखो जो तीसरा ऑप्शन है उसके दोनों वैल्यू को जब आप रखते हो तो इससे आपका आंसर ट्वेंटी आ रहा है, मतलब उस कांस्टेंट के बराबर आ रहा है, मतलब ये रीडिंग तो पॉसिबल है इसमें। तो यहाँ पर ये जो रीडिंग पॉसिबल है तो तीसरा ऑप्शन भी अपना सही है, तो फर्स्ट सही है अपना और तीसरा सही है। चौथे को भी चेक करना पड़ेगा, ये 64 है तो ट्रू की रीडिंग कितनी है 67, तो 67 और फोर थ्री का डिफरेंस आ जाएगा और इधर कितना आ जाएगा, फोर्थ को चेक करते हैं। चलो मैं इसको ऊपर ले जाता हूँ अभी, तो यहाँ पे फोर्थ को चेक करेंगे तो L minus sixty four, sixty seven minus sixty four, यही तो चेक करना मुझे। एल माइनस सिक्सटी फोर कितना हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा थ्री, तो ये तो थर्टी आ रहा है जो कि ट्वेंटी के इक्वल नहीं है। ट्वेंटी के इक्वल नहीं है मतलब कि फोर्थ ऑप्शन गलत हो गया। तो मेरा यहाँ पर केवल फर्स्ट और थर्ड जो है वो सही है। तो ये अपना ट्रू बैरोमीटर का और फॉल्टी बैरोमीटर का कंसेप्ट है ना। तो जिसको ये कंसेप्ट नहीं पता है वो इसको नोट्स में ऐड कर लें, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बेटा इस पे। अगला आता है अपना थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में आपको रो वन, रो टू, रो थ्री के तीन लिक्विड गिवन है और इनमें यू शेप की ट्यूब है, इसमें ये भरा हुआ है। तो आपको यहाँ बताना है, देखो हल्का लिक्विड हमेशा ऊपर होता है और भारी लिक्विड हमेशा नीचे होता है। तो इस केस में रो थ्री जो है वो क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा, फिर रो टू होगा और फिर रो वन होगा। तो अब इसमें ऑप्शन चेक करें तो rho two greater than rho one, अपना फर्स्ट ऑप्शन तो ये हो गया। फिर इसमें यहाँ पर अगर आप प्रेशर कैलकुलेट करोगे तो रो टू जी एच बराबर rho one G H plus rho three G H by two. भाई इस पॉइंट पर इस पॉइंट पे प्रेशर सेम रखना है ना अपन को, सेम लेवल के पॉइंट, इसलिए तो जब आप सॉल्व करोगे तो जी एच से जी एच ये खत्म हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two rho two minus two rho one बराबर रो थ्री, तो रो थ्री बराबर two rho two minus rho one. तो ये अपना फर्स्ट और थर्ड इसमें करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों नोट करो। बच्चों अपना फोर्थ क्वेश्चन में आपको एक पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन गिवन है और इसमें आपको अलग अलग बातें पूछी है। तो देख लेते हैं फोर्स कैसे निकालते हैं पोटेंशियल एनर्जी से, minus d U by d x minus of two x minus four, तो ये जाएगा minus of two x minus two. अब फोर्स देखो किस फॉर्म में आ रहा है, फोर्स का अपन लिख सकते हैं minus of k x minus x naught, x naught या एक्स मीन। तो इसका मतलब ये फोर्स जो है वो एसएचएम वाला फोर्स बन गया, एसएचएम वाला फोर्स बन गया, इसका मतलब यहाँ तो टू के अबाउट इसका क्या होगा एसएचएम। बॉडी ये बोल रहा है सेकंड ऑप्शन में कि ऑसिलेशन तो कर रहा है लेकिन एसएचएम नहीं कर रहा है, गलत हो गया ये तो। तीसरा पीरियड जो है वो रूट टू पाई है, मास कितना दिया है, यूनिट मास दिया है, तो पीरियड हो जाएगा। इससे कंपेयर करूँ तो के कितना आ रहा है, तो टू आ रहा है, के आ रहा है टू, मास दिया हुआ है वन, पीरियड हो जाएगा T is two pi root m by k, तो टू पाई एम और के की वैल्यू है टू, तो रूट टू पाई, तो रूट टू पाई मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा थ्री, और इसमें speed of the body at equilibrium position is four, then the amplitude of oscillation would be two root two. अब यहाँ पर एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन कितना आ जाएगा चेक करते हैं। मीन पोजीशन पे ये बोल रहा है, तो मीन पोजीशन पे तो वी मैक्स होता है ओमेगा इंटू ए, है ना। ओमेगा कितना आ जाएगा, root of K by M, तो ये दिया हुआ इन्होंने four equals to K by M, यानी कि root two by M one, और ये ए, तो ए कितना आ जाएगा, इससे आएगा मेरे पास टू रूट टू। तो टू रूट टू मतलब कि मेरा ऑप्शन हो जाएगा ये कि अगर स्पीड जो है वो इक्विलिब्रियम पे फोर है तो एम्पलीट्यूड टू रूट टू होगा, बिल्कुल सही बात है। तो इसका फर्स्ट थर्ड फोर्थ तीनों सही है। ओके बच्चों, फिर आते हैं हम नेक्स्ट फिफ्थ पे। फिफ्थ में आपको ये बोला है कि एक ऑब्जेक्ट जब मीन पोजीशन से कहाँ पर है, जिसका डिस्प्लेसमेंट फोर है तो इसकी वेलोसिटी थ्री है, है ना। तो यहाँ पर ये मान लो मीन पोजीशन, जब इसका डिस्प्लेसमेंट फोर है तो उसकी वेलोसिटी कितनी है, थ्री, और जब इसका डिस्प्लेसमेंट थ्री है तो वेलोसिटी कितनी है, फोर। भाई v क्या होता है, omega A square minus X square. तो यहाँ पर ये एक तो बन जाएगी four square is omega square, और ये हो जाएगा A square minus three square, दूसरी बन जाएगी चार के बजाय तीन का square is omega square A square minus चार स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, इसको तो हटा दो, सोलह ए स्क्वायर माइनस सोलह, नौ ए स्क्वायर माइनस नौ। इसको सॉल्व करोगे तो sixteen A square minus nine A square two fifty six minus eighty one, ये आ जाएगा वन सेवेंटी फाइव। तो seven A square is one seventy five, तो ए कितना आ जाएगा फाइव, ए फाइव आ रहा है, इसका मतलब एम्पलीट्यूड आ रहा है फाइव। एंगुलर फ्रिक्वेंसी, अब एम्पलीट्यूड की वैल्यू फाइव यहाँ डाल दोगे तो four equals to omega five square minus three square, तो ये फोर ओमेगा सिक्सटीन यानी कि ओमेगा इक्वल्स टू वन, तो ओमेगा वन भी आ गया। अब ये बोल रहे हैं maximum kinetic energy of oscillator. देखो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो एनर्जी ऑफ ऑसिलेशन के बराबर होती है, तो यहाँ पर के मैक्स जो हो जाएगा वो जाएगा energy of SHM. Energy of SHM क्या होता है, हाफ के ए स्क्वायर। के, अब के को मैं क्या लिखूंगा यहाँ पर, आ, यहाँ पर मास दिया हुआ ना आपको, तो के निकालना पड़ेगा हमें, तो के निकालते हैं। चलो के हो जाएगा root of omega by M, sorry M into omega square, तो के हो जाएगा एम इंटू ओमेगा स्क्वायर, तो एम हो जाएगा ये, और ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लो, ओमेगा की वैल्यू वन है तो ये हो जाएगा के बराबर एम ओमेगा स्क्वायर। तो यहाँ हाफ के है मेरे पास फिफ्टी बाई थाउजेंड और ए कितना है पाँच, पाँच सेंटीमीटर है ना, तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें।
तो पाँच into ten to the power minus two square. तो अब एनर्जी ऑफ एसएचएम हो जाएगी मेरे पास यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, सॉल्व करोगे तो ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टी, तो ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव, तो ये जाएगा one twenty five, one twenty five by two, तो ये आएगा सॉल्व करने पे सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, है ना। अब यहाँ पे एक बार पावर्स को सॉल्व कर लेते हैं, तो ये माइनस टू पावर, तो one twenty five ten power minus six, तो ये आ जाएगा sixty two point five into ten power minus six, यानी कि six point two five ten to the power minus six. तो ये आ जाएगा मेरे पास maximum kinetic energy of oscillator, जो कि इतनी ही आ रही है, है ना। अब ये बोल रहे हैं टोटल एनर्जी ऑफ ऑसिलेटर भी इतना है। टोटल एनर्जी जो है बेटा वो हमेशा काइनेटिक और पोटेंशियल का एडिशन होती है, लेकिन पोटेंशियल एनर्जी अगर मीन पोजीशन पे जीरो ना हो तो हम ये कंफर्म नहीं कह सकते कि यहाँ पर जो है ये टोटल एनर्जी अगर यहाँ पोटेंशियल एनर्जी के काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू के बराबर होगी, हम नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि इसके लिए जो है वो पोटेंशियल एनर्जी को जीरो होना पड़ेगा मीन पोजीशन पे, तो हमें ये थोड़ी ना गिवन है। इसका मतलब ऐसा नहीं गिवन है, मतलब कि ये पॉसिबिलिटी मतलब पॉसिबल हो भी सकता है लेकिन कंफर्म नहीं कह सकते, तो अभी कंफर्म नहीं कह सकते इसलिए इसको गलत बोलो, है ना। वहां लिखता है कि total energy of oscillator may be, तो मे बी का मतलब फिर तो पॉसिबिलिटी थी ना। यहाँ बोल रहा है इज, मतलब बोल रहा है कंफर्म इतनी है, जरूरी नहीं है, इसलिए गलत हो गया। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा। तो अपना फर्स्ट सेकंड थर्ड जो है वो सही है। ओके बच्चों, सिक्स क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स क्वेश्चन में आपको यहाँ पर तीन ऑब्जेक्ट के लिए सरफेस एरिया दिया गया है सेम, इनकी यहाँ पर एमिसिविटी का रेशियो दिया हुआ है और साथ में वेवलेंथ जो है वो lambda A lambda B lambda C दी हुई है। ये बोल रहे हैं कि इनमें रेडिएटिंग एट सेम रेट, मतलब पावर सेम है। देखो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पावर का फॉर्मूला होता है सिग्मा ए एप्सिलॉन, एप्सिलॉन मतलब कि एमिसिविटी होता है, जिसको यहाँ इन्होंने ई बोल दिया तो अपन भी ई लिख देते हैं, टी फोर। अब पावर सेम होने का मतलब क्या हो जाएगा, पावर सेम एरिया सेम, इसका मतलब ई और टी फोर का मल्टीपल जो है वो कांस्टेंट आ जाएगा। तो इसका मतलब देखो यहाँ पर वन इंटू टी ए की power four equals to one by two into T B की पावर फोर और one by four T C की पावर फोर, है ना। ये चीजें जो है वो सेम आनी चाहिए। और हमें पता है लैम्डा जो होता है वो टी का इनवर्स होता है, तो लैम्डा और टी का मल्टीपल खुद कांस्टेंट आता है, बी वीन्स कांस्टेंट जितना, है ना। तो अपने पास एक रिलेशन आ रहा है। पहला ऑप्शन चेक करें तो पहला ऑप्शन चेक करेंगे तो टी ए टी सी बराबर टी बी का स्क्वायर। अब ऐसा करता हूं मैं पावर फोर कर देता हूं सब तरफ, ठीक है, मैं पूरी इक्वेशन की पावर फोर कर दी, इधर पावर आठ आ जाएगी। टी ए फोर, इसको देखो इस पूरे कांस्टेंट को मैं ऐसा करता हूँ, कुछ मान लेता हूँ के कांस्टेंट ना, तो टी ए फोर को मैं क्या लिखूंगा, के बाई वन, इसको मैं लिखूंगा फोर के, इसको मैं लिखूंगा टू के का स्क्वायर। क्या इक्वेशन मैच कर रही है? बिल्कुल मैच कर रही है, फोर के स्क्वायर आ रहा है, इसका मतलब कि मेरा फर्स्ट ऑप्शन सही है। चलो सेकंड को मैच करते हैं, लैम्डा ए लैम्डा सी, तो पहले तो lambda A lambda C is lambda B का स्क्वायर, तो इसको मैं लिखूंगा one upon T A one upon T C बराबर one upon T B square. तो वापस वही चीज आ जाएगी, टी ए टी सी बराबर टी बी स्क्वायर। ये तो ऑलरेडी हम प्रूव कर चुके हैं कि ये सही है, ये सही है तो ये भी सही है, फिर दो तो सेकेंड ऑप्शन भी सही हो गया। अब तीसरा चेक करते हैं ई ए टी ए और ई सी टी सी। चलो वापस यहाँ पर पहले तो स्क्वायर करो, तो E A T A E C T C बराबर E B square T B square. अब फिर वापस पावर फोर करो, तो ई ए की पावर फोर, टी ए की पावर फोर, ई सी की पावर फोर, टी सी की पावर फोर, फिर यहाँ पे ई बी की पावर फोर, टी बी की पावर फोर और स्क्वायर। ठीक है, अब ई ए की पावर तो वन की पावर फोर तो वन ही आ जाएगा, टी ए की पावर फोर तो यहां पर टी ए की पावर फोर कितना हो जाएगा, के। ई सी, ई सी कितना है मेरे पास, one by four, one by four की पावर फोर करोगे तो कितना आ जाएगा, one by two fifty six, सोलह का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स होता है, तो टू फिफ्टी सिक्स और टी सी, टी सी की पावर फोर यानी कि फोर के। ठीक है, इधर ई बी की पावर फोर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन बाई सिक्सटीन। ठीक है, और ये कितना आ जाएगा मेरे पास, वन बाई सिक्सटीन, और टी बी की पावर फोर तो ये जाएगा टू के का स्क्वायर। तो देखो ये कितना आएगा, टू के तो एट और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, इधर भी सिक्सटी फोर, मैच कर रहा है इक्वेशन, मतलब कि मेरा थर्ड ऑप्शन भी जो है वो सही है। इस प्रकार से आपको बेटा ऑप्शन क्रॉस चेक करने हैं बस। चौथा ऑप्शन ऐसे ही क्रॉस चेक करोगे तो देखो ये चौथे ऑप्शन में इसको तो मैं क्या लिख सकता हूँ, बीन्स कांस्टेंट बी, तो ये हो जाएगा मेरे पास E A into B, E B into B, E C into B. अब बी तो चलो कट जाएगा, क्या ई और ई बी का मल्टीपल ई सी के बराबर है? नहीं, है ना, तो ये तो अपना ऑप्शन जो है वो गलत बन जाएगा। तो मेरा ऑप्शन कौन सा सही है यहाँ पर, ये ऑप्शन मेरा फोर्थ तो गलत हो गया, तो मेरा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो है वो करेक्ट है। ओके बच्चों, फिर आता है मेरे पास सेवेंथ क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन में आपको एक लिक्विड दिया हुआ है जो कि फ्लो कर रहा है through horizontal tube. Velocity of liquid is in two section Have area cross section one A one and A two, V one V two velocity दी है। देखो यहाँ पर मैं ऐसा करता हूँ, प्रेशर को मान लेता हूँ पी वन और यहाँ प्रेशर को मान लेता हूँ पी टू। अब ये पी वन पी टू इस तरह से, तो P one plus rho G H one है ना। अब यहाँ देखो ये एच जो होता है ना बेसिकली वो ये वाली हाइट है, रेफरेंस से हाइट तो दोनों की जीरो है ना, तो यहाँ पर ये हो जाएगा जीरो हाइट और half rho V one square, P two plus rho G H two और half rho V two square. अब यहाँ एच वन और एच टू दोनों जीरो है क्योंकि पी वन पी टू दोनों पॉइंट अपन ने उसी सेम रेफरेंस लेवल पे लिए हुए हैं, तो ये तो फैक्टर हट जाएंगे। अब आ जाएगा P one minus P two is half rho V two square minus V one square. अब हमें पता है पी वन पी टू का जो डिफरेंस है वो इस हाइट की डिफरेंस के इक्वल है। मैनोमीटर का कंसेप्ट ये जो अपना होता है वेंचुरी ट्यूब वाला कंसेप्ट, इसमें इस हाइट को मेजर करके तो अपन यहाँ पे फ्लो रेट निकालते हैं। तो P one minus P two को मैं क्या लिखूंगा, rho G delta H is half rho V two square minus V one square. ये हटाओ तो ये कितना हो जाएगा, डेल्टा एच की वैल्यू एच दी गई है ना, तो V two square minus V one square. तो एक तो मेरा थर्ड ऑप्शन जो है वो सही आ रहा है। फिर ये बोल रहे हैं कि volume flowing through liquid in tube in unit time is A one V one. भाई फ्लो रेट हमेशा कांस्टेंट रहती है, चाहे वो बड़ा एरिया हो चाहे वो छोटा एरिया हो। फ्लो रेट हमेशा क्या लिखते हैं, फ्लो रेट को अपन लिख सकते हैं ए वन we one या इसको लिख सकते हैं ए टू we to. तो फ्लो रेट कांस्टेंट रहेगी, इसका मतलब कि फ्लो रेट ये रही। Energy per unit time of liquid is same in both the section of tube. तो यहाँ पर इनमें energy per unit time of mass per unit mass of liquid, तो बर्नौली इक्वेशन में ये जो टोटल एनर्जी हमेशा कंजर्व रहती है। टोटल एनर्जी क्या होती है, पर यूनिट मास की टोटल एनर्जी जो कि हमेशा कंजर्व है। तो इसका मतलब ये अपना फोर्थ ऑप्शन भी इसका सही हो जाएगा कि ऊर्जा जो है वो सेम रहेगी। तो अपना यहाँ पे फर्स्ट थर्ड फोर्थ तीनों सही है। ओके बच्चों, फिर आता है अपने पास अगला एट्थ क्वेश्चन। अब देखो यहाँ पर दो आपको होल गिवन है, ये सेकंड होल और ये फर्स्ट होल है ना। इन्होंने क्या बोला है कि छिद्र का क्षेत्रफल दूसरे का होल का जो एरिया है वो फर्स्ट होल से ज्यादा है। हमें पता है कि जो लिक्विड निकलेगा यहाँ से वो मान लो V1 speed से निकले, V2 speed से निकलेगा और ये V1 speed से निकलेगा। तो जो फ्लो है उसका फॉर्मूला क्या होता है, root two G H. H क्या होता है, बेस से जो हाइट होती है, टॉप साइड होती है वो। तब यहाँ V1 के लिए V2 के लिए कितना आ जाएगा मेरे पास, two G H by four, और V1 के लिए कितना हो जाएगा, टू जी एच। तो इसमें से आप इसको ऐसे लिख सकते हो one by two रूट टू जी एच यानी कि one by two times of V one. तो वी टू कितना आ जाएगा, हाफ वी वन, तो V one is twice of V two, ऐसे लिख सकते हैं। फिर हमें जो फ्लो रेट का फॉर्मूला पता है वो क्या होता है, ए इंटू वी। तो यहाँ पर जो क्यू वन है उसको आप कैसे लिखोगे, A one V one. Q two को आप कैसे लिखोगे, A two V two. A two को लिखूंगा ट्वाइस ऑफ ए वन और वी टू को लिखूंगा वी वन बाई टू। तो इसका मतलब ये तो सेम आ जाएगा फ्लो रेट। तो फ्लो रेट जो है वो यहाँ पर Q2 जो है वो किसके इक्वल आ जाएगी, Q1 के इक्वल आ जाएगी। तो Q2 Q1 same, तो यहाँ पे सेकंड और थर्ड ऑप्शन मेरा करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, नोट करें। अगला आता है मेरे पास standing wave produced in stressed string of length L with fixed end. दोनों एंड फिक्स्ड है देखो, है ना। When the wire there is always a node at a distance L by three. इसने बोल दिया कि एल बाई थ्री डिस्टेंस पे हमेशा एक नोड बनेगा, आप चाहे किसी मोड में वाइब्रेट करवा रहे हो। तो फंडामेंटल मोड में मुझे एल बाई थ्री पे तो क्या बनाना है, एक नोड बनाना ही है, फिक्स हो गया। इन्होंने जब बोल दिया कि यहाँ पे एक नोड बनेगा तो मतलब बनेगा। तो फंडामेंटल मोड में भी आपको एक नोड यहाँ बनाना है। अब एल बाई थ्री पे अगर लैम्डा बाई टू के इक्वल है तो बची लेंथ में फिर यहाँ पे एक नोड जो है वाइब्रेशन की वजह से बन जाएगा। भाई लैम्डा थ्रू आउट रस्सी का सेम होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी सेम है ना दोनों हिस्सों की, फ्रीक्वेंसी सेम, टेंशन सेम, तो इसका मतलब लैम्डा भी सेम होना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि इस मोड में लैम्डा बाई टू जो है वो कितना है, एल बाई थ्री। तो लैम्डा कितना हो जाएगा, टू एल बाई थ्री, ये लैम्डा नॉट है बेसिकली। तो एफ कितना हो जाएगा, एफ नॉट हो जाएगा वी अपॉन लैम्डा नॉट, यानी कि three V upon two L. तो यहाँ पर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी जो है वो है three V upon two L. तो यहाँ पे ये फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस्ड में भी तो इतनी फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस हो सकती है बिल्कुल फंडामेंटल के फॉर्म में। अब जब अगला ओवरटोन आएगा, अगले ओवरटोन में देखो क्या होगा, जैसे हम यहाँ पर जाते हैं तो इस केस में ये तो नोड बनना ही है। अब अगला ओवरटोन का मतलब क्या है, ये नोड के दो नोड के बीच में एक नोड और बढ़ाना होता है, तो मैं यहाँ एक नोड और बढ़ाऊंगा, है ना। ये बाद में जो नोड आया वो एक नोड यहाँ बनेगा, फिर एक यहाँ ही बनेगा, एक यहाँ ही बनेगा, एक यहाँ ही बनेगा, है ना। तो इस तरह से मेरे पास नोड जो है वो बढ़ चुके हैं। तो अब यहाँ पे कितने लूप बनेंगे देखो, ऐसे ऐसे, फिर ऐसे, इस तरह से। तो इस तरह से यहाँ पर लूप बन रहे हैं। तो यहाँ पर ये मेरे पास, तो इस केस में देखो ये जो एल बाई थ्री हिस्सा है उसमें कितने लूप बने, दो लूप। दो लूप का मतलब ये एल बाई थ्री जो है वो लैम्डा वन के बराबर है। तो लैम्डा वन कितना हो जाएगा, three L, sorry L by three हो गया ना लैम्डा वन। तो, तो अब यहाँ पर एफ वन कितना हो जाएगा, एफ वन हो जाएगा मेरे पास वी बटा लैम्डा वन, वी बटा एल बाई थ्री, यानी कि थ्री वी बटा एल। तो अगली फ्रीक्वेंसी जो है वो थ्री वी बटा एल है। क्या वी बटा थ्री एल हो सकती है? भाई इससे कम तो हो ही नहीं सकती ना, तो फंडामेंटल से भी कम फ्रीक्वेंसी तो पॉसिबल ही नहीं है, तो ये तो ऑप्शन अपना हो गया गलत। अब ये बोल रहे हैं कि next minimum mode number of node excluding the ends, है ना, सिरों को छोड़ करके जो बाकी नोड बने वो कितने गिनो, तो यहाँ देखो एक और दो नोड, दो नोड बने। फिर नेक्स्ट हायर मोड में कितने बने, एक दो तीन चार पांच, पांच नोड। तो नेक्स्ट हायर मोड में पांच नोड बनेंगे, तो इसका मतलब मेरा फर्स्ट और फोर्थ जो है वो सही हो गया। ओके बच्चों, फिर आता है टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर देखो इस सिस्टम के लिए है ना, हीट फ्लो रेट आपको गिवन है, सीरीज में दो सिस्टम है, तो जितनी हीट इसमें जाएगी उतनी इसमें से जाएगी, है ना। तो टोटल थर्मल रेजिस्टेंस कैसे निकालोगे, ये आर वन है और ये are to है, तो टोटल थर्मल रेजिस्टेंस हो जाएगा R one plus R two. R क्या होता है, एल अपॉन ए के, तो ये पहला ऑप्शन तो सही है, आर वन इतना ही होगा ना, L one upon A K one और L two upon A K two. फिर यहाँ पर के इफेक्टिव निकाल लेते हैं अपन। के इफेक्टिव के लिए क्या करेंगे भाई, L one plus L two length की एक ही रॉड रखोगे, एरिया उतना ही रखोगे और के इफेक्टिव, तो देखो ये एरिया से तो एरिया खत्म, तो के इफेक्टिव हो जाएगा L one plus L two L one K one, तो ये के इफेक्टिव वाला ऑप्शन भी सही है मेरा। के इफेक्टिव सही है। इसमें टेम्परेचर ऑफ जॉइंट, अब टेम्परेचर ऑफ जॉइंट आपसे पूछा है यहाँ पर, हीट फ्लो रेट और पूछा है, तो हीट फ्लो रेट कैसे बताओगे, हीट फ्लो रेट होता है H equals to delta T divide by R net. Delta T का मतलब T one minus T two, और आर नेट कितना हो जाएगा, आर नेट ये रहा मेरे पास, तो ये हो जाएगा L one upon A K one L two upon A K two. तो मेरा ऑप्शन हो जाएगा ए ऊपर चल जाएगा, तो ये सेकंड ऑप्शन भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब टेम्परेचर ऑफ जॉइंट आपसे पूछा है कि जॉइंट का टेम्परेचर कितना होगा, तो जितना टेम्परेचर करंट यहां से यहां पे जाएगी उतनी करंट यहां से यहां तक जाएगी, तो मैं ये बोल सकता हूं कि टी वन माइनस टी बटा आर वन बराबर टी टू माइनस टी बटा are to. कोई कंफ्यूजन इसमें? आर वन को क्या लिखूंगा, L one upon K one A one, है ना। तो चलो इसको आगे खाली स्लाइड पे सॉल्व करते हैं, है ना। अब ये हो जाएगा T one minus T L two बटा के टू, और ये हो जाएगा एल वन बटा K one T two minus T. तो ये हो जाएगा टी वन प्लस, अब देखो टी टू यहाँ है ना, टी टू माइनस टी और ये टी वन माइनस टी, तो इसमें से आप टी रखना है मुझे, नहीं यहाँ पर एक बार देखो थोड़ा सा टी माइनस टी टू करना पड़ेगा इस जगह, तो इस जगह हो जाएगा टी माइनस टी टू, ये क्या हो जाएगा टी माइनस टी टू, क्योंकि करंट हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर जाती है, तो इधर टी वन टी से ज्यादा और टी टी टू से भी ज्यादा, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करते हैं तो L one upon K one ये के टू, ठीक है। तो इसमें से अब आप लिखोगे, यहाँ पे भी आपको लिखना पड़ेगा टी माइनस टी टू। अभी टी टू वाले को इधर लेके जाओ तो एल टू बटा K two T one plus L one बटा K one T two, divide कर दो एल टू बटा K two plus L one बटा के वन और इधर बच जाएगा टी। तो ये मेरे पास ऑप्शन जो है वो आ गया। ओके बच्चों, तो मेरा ऑप्शन यहाँ क्या आ जाएगा टी का, चलो चेक करते हैं एक बार। टी वन एल टू बटा के टू सही लिखा हुआ है, T two L two K one ठीक है और के वन ठीक है, तो अपना ये अपना तीसरा ऑप्शन भी सही आ रहा है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। ओके बेटा, तो ये आपका मोर देन वन वाले सारे कंप्लीट होते हैं। अब आते हैं हम इंटीजर चॉइस पे। इंटीजर में आपको बोला है कि एक सोर्स जिसकी फ्रीक्वेंसी 1.8 किलोहर्ट्ज है, इसको अपन ने प्रेक्षक से 250 मीटर की दूरी पर है, है ना, एक सरल रेखा में गति कर रहा है, मतलब एक स्ट्रेट लाइन में सोर्स जा रहा है, जो ऑब्जर्वर है 250 मीटर दूर है, यहाँ पर कोई खड़ा हुआ ऑब्जर्वर है, रेस्ट पे है ना। फिर ये बोल रहे हैं कि जब एक स्रोत की, देखो यहाँ सोर्स की जो स्पीड है ना वो कंपेरेटिव कंपेरेटिव दी हुई है साउंड की स्पीड के, तो इस केस में ये बोल रहा है कि जब साउंड सोर्स जो है वो ऑब्जर्वर को ऐसा लग रहा है कि साउंड सोर्स यहाँ पे जस्ट उसके मिनिमम डिस्टेंस पे, तब उस केस में वो कितनी फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व करेगा। कई लोगों ने यहाँ पे आंसर 1.8 ही टिक करा होगा, है ना। तो देखो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जब उसने ऑब्जर्व साउंड सोर्स को यहाँ किया ना, मान लो जो भी सोर्स था वो जब यहाँ है, अब ये सोर्स जब यहाँ है लेकिन इस वक्त जो फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्व होगी वो उस पर हाथों हाथ थोड़ा ना पहुंचेगी। इस पे जो फ्रीक्वेंसी अभी पहुंची वो कौन सी वाली, जब सोर्स ने यहां से कोई फ्रीक्वेंसी इमिट की होगी ना, वो वाली जो है फ्रीक्वेंसी इस तक पहुंची होगी। तो इसने जब मान लो टी इक्वल्स टू जीरो पे यहाँ रहा होगा तो टी टाइम में इसने कुछ डिस्टेंस कवर करी होगी और टी टाइम में साउंड ने कोई डिस्टेंस कवर करी होगी। तो जो टी टाइम बाद जब तक साउंड इस पोजीशन पे इमिटेड साउंड जब ऑब्जर्वर के पास आया, उस टाइम सोर्स यहाँ नहीं था, उस टाइम सोर्स यहाँ था। तो जब इसने यहाँ से जो साउंड बना वो फ्रीक्वेंसी जब सुनी ना, तो उसने देखा कि सोर्स तो यहाँ आ चुका है। तो ऐसा उसको फील होगा कि वो ये वाली फ्रीक्वेंसी सुन रहा है, लेकिन ये वाली फ्रीक्वेंसी को भी आने में कुछ तो टाइम लगेगा ना, ठीक है। तो इस डिस्टेंस का खाली यही रोल है यहाँ पे कि ये वाली फ्रीक्वेंसी जो इस पोजीशन पे फ्रीक्वेंसी मीट होगी वो हाथों हाथ अभी नहीं आएगी, वो जब तक आएगी तब तक सोर्स वापस आगे बढ़ चुका होगा। तो यहाँ पर इस फ्रीक्वेंसी के लिए अब देखो यहाँ पे इसकी स्पीड जो है वो कंपेरेटिवली दी हुई ना v, इधर साउंड की स्पीड है c और ये एंगल थीटा। तो फ्रीक्वेंसी अपन कैसे लिखते हैं बच्चों, फ्रीक्वेंसी अपन लिखते हैं F dash is F C minus V O upon C minus V S. अब यहाँ ऑब्जेक्ट की वो वेलोसिटी, ऑब्जर्वर की वेलोसिटी वो लिखो जो उसकी है, तो ऑब्जर्वर तो रुका हुआ है, तो C minus zero upon C minus V S. अब ये वी एस कौन सी लिखनी है, सोर्स की स्पीड, सोर्स की स्पीड वो वाली जो अलोंग द लाइन है, तो अलोंग द लाइन कौन सी हो जाएगी, ये हो जाएगी we cos theta. अब सारी मेहनत करनी है मुझे कॉस थीटा में। देखो इस डिस्टेंस को मैं डी वन मानता हूं और इस डिस्टेंस को मैं डी टू मानता हूं, तो कॉस थीटा क्या हो जाएगा, D one upon D two. D one जो है वो साउंड, सोर्स की स्पीड से कवर हुआ है टी टाइम में, और ये साउंड की स्पीड से कवर हुआ है टी टाइम में। ये हो जाएगा point eight C divide by C, तो कॉस थीटा हो जाएगा पॉइंट एट। पॉइंट एट का मतलब जब यहाँ डालोगे आप तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, सी अपॉन सी, सी पहले तो पॉइंट एट सी तो पहले से ही था, और फिर उसमें भी पॉइंट एट और लगा दो तो पॉइंट सिक्स फोर हो गया, तो ये जाएगा F C upon C minus point six four C, तो सी से सी कट जाएगा तो F upon point three six आ रहा है। अब एफ की वैल्यू कितनी दी हुई है आपको, एफ की वैल्यू दी गई है यहाँ पर, एफ की वैल्यू है one point eight by point three six kilo hertz. तो ये कितनी बार कट जाएगा इससे, परफेक्ट पांच बार कट रहा है, तो पांच बार यानी कि मेरा जो आंसर आएगा किलो हर्ट्ज में वो कितना आ जाएगा, पांच। तो फ्रीक्वेंसी जो एफ डैश आएगी वो आएगी फाइव किलो हर्ट्ज। तो बस कंसेप्ट इतना ध्यान रखना था कि जो फ्रीक्वेंसी वो ऑब्जर्वर ने जब देखा कि सोर्स उसके जस्ट मिनिमम डिस्टेंस पे है, लेकिन उस वक्त जो उसने फ्रीक्वेंसी सुनी वो पहले वाली सुनी। ओके बच्चों, फिर आता है मेरे पास सेकंड। सेकंड में आपको बोला है कि एक दोनों सिरों से बंद मरकरी कॉलम है, ट्यूब है जिसमें मरकरी हॉरिजॉन्टल है, है ना, तो इसमें दोनों सिरे क्लोज्ड हैं और इसमें यहाँ पर बीच में एक मरकरी का कोई सेक्शन है, ठीक है। अब ये लेंथ को मैं मान लेता हूँ एल नॉट, इस लेंथ को भी मान लेता हूँ एल नॉट, और ये एच, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि अपन ने इस ट्यूब को वर्टिकल कर दिया। अब इसी ट्यूब को जब मैं वर्टिकल करूंगा तो वर्टिकल करूंगा तो ये बोल रहे हैं कि जो ये वाला हिस्सा, जैसे मान लो इसको मान लो ए और इसको मान लो बी, तो बी वाला हिस्सा मैंने नीचे कर दिया और ए वाला हिस्सा ऊपर कर दिया। तो देखो यहाँ पे मरकरी का अपना वेट होता है, तो वेट की वजह से मरकरी जो है वो नीचे आएगी। अब ये ट्यूब लेंथ को मैं मान लेता हूँ एल वन और इसको मैं मान लेता हूँ एल टू। मरकरी की लेंथ उतनी रहेगी, उसमें कोई चेंज नहीं होगा, और ये एच। तो ये बोल रहे हैं कि जो placed vertical length of air column below the mercury column, यानी कि ये तो हो जाएगा मेरे पास एल टू, और अबव मरकरी कॉलम यानी कि ये हो जाएगी एल वन। तो एल टू जो है वो कितना है, Three L one, three by four, three by five. तो एल टू जो है वो एल वन का थ्री बाई फाइव टाइम्स है, ऐसा इन्होंने क्वेश्चन में दिया है। तो यहाँ पर L two plus L one मिला करके कितना होना चाहिए, L naught plus L naught. भाई टोटल लेंथ तो अभी भी वही ना, यहाँ टू एल नॉट थी तो यहाँ भी दोनों मिला के टू एल नॉट होनी चाहिए। तो इसका मतलब three by five L one plus L one is two L naught. तो एल वन और ये हो जाएगा एट बाई फाइव, तो एल वन कितना हो जाएगा, एल वन हो जाएगा मेरे पास ten L naught by eight, यानी कि five L naught by four. L one इतना आया five L naught by four. L one तो बढ़ना भी था वैसे भी, मरकरी नीचे शिफ्ट हुआ इसलिए एल वन तो एक्चुअल से ज्यादा आएगा। तो एल टू कितना हो जाएगा, three by four L one, यानी कि थ्री बाई फोर, और एल वन का थ्री बाई फोर टाइम्स यानी कि फाइव बाई फोर था ना, तो ये हो जाएगा मेरे पास फिफ्टीन बाई सिक्सटीन, एक minute, three by four of L one, तो थ्री बाई फोर है तो ये कितना फाइव बाई फोर आ रहा है, तो उसका थ्री बाई फोर और करना है मुझे, तो ये जाएगा fifteen by sixteen L naught. तो इस केस में अपने पास जो यहाँ पर लेंथ आएगी वो कितनी आ जाएगी, सेकेंड वाले की, सेकेंड वाले की लेंथ आएगी मेरे पास ये फाइव, थ्री बाई फाइव था, सॉरी थ्री बाई फोर नहीं थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव के केस में ये हो जाएगा मेरे पास फाइव से फाइव खत्म, three by four L naught. दोनों को जोड़ लो, देखो five by four three by four मिला के वापस टू एल नॉट आ रहा है, मतलब सही है। अब देखो यहाँ पे ये जो एल वन है वो फाइव बाई फोर टाइम्स हुआ, इसका मतलब जो वी वन है, जो ये वाली गैस है, इसका वॉल्यूम भी फाइव बाई फोर टाइम्स हुआ होगा। टेम्परेचर इन्होंने बोल दिया कि कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट मतलब क्या हो जाएगा कि जो P और V का मल्टीपल है वो कांस्टेंट, यानी कि P और L का मल्टीपल जो है वो कांस्टेंट है। अब लेंथ अगर फाइव बाई फोर टाइम्स होगी तो प्रेशर P1 कितना हो जाएगा, four by five times of P naught. इसी तरह से L2 अगर इतना हुआ है तो P2 कितना हो जाएगा, P2 हो जाएगा मेरे पास four by three times of P naught. मतलब कि जो यहाँ पर एक्चुअल प्रेशर था उसका फोर बाई थ्री टाइम्स तो इसका प्रेशर हो गया और इसका कितना हो गया, इसका कम हो गया, लेंथ वॉल्यूम बढ़ गया ना तो प्रेशर कम हो गया। तो अब यहाँ मरकरी की बैलेंसिंग अपन देखें तो मरकरी की बैलेंसिंग को समझेंगे तो मरकरी कैसे बैलेंस हो रहा है, देखो मरकरी पे ऊपर से फोर्स लग रहा है F1, नीचे इसका खुद का वेट mg लग रहा है और नीचे से लग रहा है F2। तो मरकरी अगर स्टेबल है तो F1 plus mg को किसने बैलेंस किया होगा, F2 ने। F1 को मैं लिखूंगा P1 into area plus mg P2 into area. P1 को मैं क्या लिखूंगा, P1 कितना था four by five times of P naught plus M G बराबर ये कितना हो जाएगा four by three times of है ना, ये तो फोर बाई फाइव टाइम्स और ये four by three times of P naught. तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, four by five times minus four by three times P naught equals to M G. अब यहाँ पे पी नॉट के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दी गई है। क्या इंफॉर्मेशन दी गई है? इन्होंने हमें पी नॉट के बारे में इंफॉर्मेशन दी कि जो पहले प्रेशर था वो मरकरी कॉलम का 75 सेंटीमीटर के बराबर था। तो यहाँ पे पी नॉट को मैं लिखूंगा 4, ये कितना हो जाएगा four by five minus, sorry लिख देना मैंने, four by three minus four by five होगा। तो ये हो जाएगा मेरे पास five minus three upon fifteen rho g H naught, और इसकी कॉलम की लेंथ कितनी है मेरे पास, रो जी एच, एम जी को मैं रो जी एच लिख सकता हूँ। यहाँ पे ध्यान रखना एरिया से डिवाइड करोगे ना तो एरिया से डिवाइड करने पे ये इसका प्रेशर आ जाएगा, मर्क्यूरी कॉलम का प्रेशर कितना हो जाएगा, रो जी एच। तो ये रो जी से रो जी खत्म, तो ये कितना हो जाएगा टू बाई फिफ्टीन, इधर आ जाएगा सेवेंटी फाइव एच, तो ये कटेगा पंद्रह से पांच बार, तो एच कितना हो जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर। तो इस केस में एच आ जाएगा मेरे पास फोर्टी सेंटीमीटर। तो एच जैसे फोर्टी सेंटीमीटर आया, अब यहाँ पे मुझे क्या बताना था, मरकरी कॉलम की लेंथ बतानी थी, टेन एन सेंटीमीटर के फॉर्म में दिया हुआ है, तो टेन एन मतलब कि इसको मैं लिखूंगा टेन इंटू फोर सेंटीमीटर, तो एन कितना आ जाएगा इसमें फोर आ जाएगा। ओके बच्चों, तो यहाँ पर मेरा जो है आप ऑप्शन आ जाएगा फोर इंटीजर वाला। तो ये अपना सॉल्यूशन इस तरह से नोट करें इसको। फिर अगला आता है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला है कि यहाँ पर सी पॉइंट पे एक नोड बनता है, है ना। तो यहाँ पर आपने कौन सा ओवरटोन में वाइब्रेट करवा रहे हो, है ना। यहाँ पर एसी आपको दिया है वन मीटर और यहाँ टू पॉइंट फाइव मीटर। देखो सोचो अगर मैं यहाँ पर एक ही नोड बना दूं, ये एंड भी फिक्स है तो यहाँ नोड बनना चाहिए, यहाँ नोड बनना चाहिए, यहाँ नोड बनना चाहिए। अब थोड़ी देर के लिए जूम करो, अगर मैं केवल ऐसे एक लूप बना दूं तो फिर यहाँ अगला लूप भी ऐसे बनेगा और फिर यहाँ फिर एक लूप बन ही नहीं पाएगा। भाई ये वन मीटर, ये भी वन मीटर, तो आधा मीटर में एक लूप कैसे बनेगा? मतलब ये वाला तो केस पॉसिबल नहीं है, है ना। अगली पॉसिबिलिटी देखते हैं। अगली पॉसिबिलिटी में अपन क्या करेंगे, ये रस्सी को ऐसे बना दो और यहाँ ये सी पॉइंट है ना। अब अगली पॉसिबिलिटी में देखो अपन क्या करेंगे, मैं एक नोड और बीच में क्रिएट करता हूँ। तो ये देखो एक मीटर में दो लूप, मतलब आधा मीटर में एक लूप, तो अगले आधा मीटर में फिर एक लूप, तो अगले एक मीटर में भी एक लूप, है ना। और यहाँ पर जो है फिर एक और लूप और बन जाएगा और फाइनली फिर यहाँ पे अपना ये सिस्टम जो है ये यहाँ पे जॉइंट आ चुका है। इसका मतलब ये वाली पॉसिबिलिटी तो पॉसिबल है ना, क्योंकि इसमें जो लैम्डा बाई टू आ रहा है वो कितना आ रहा है, लैम्डा बाई टू आ रहा है यहाँ पे पॉइंट फाइव मीटर का, यानी कि लैम्डा कितना आ रहा है वन मीटर का। तो यहाँ पॉसिबिलिटी सही है। इसका मतलब यहाँ पर जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी है उसमें सी और ए के बीच में भी एक नोड और बनेगा, तभी यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि इस पॉइंट पे भी नोड आ पाए। ओके बच्चों, तो यहाँ पर जो फंडामेंटल मोड है उसमें भी पांच लूप बन रहे हैं, तो five loop equals to L, तो फाइव लूप जो है वो एल के इक्वल है, इसका मतलब क्या हो जाएगा पांच into lambda by two is total length है टू पॉइंट फाइव, तो लैम्डा कितना हो जाएगा यहाँ पर वन मीटर, लैम्डा वन मीटर। और यहाँ पे ट्यूनिंग फॉक जिससे ये रेजोनेंस में है तो इसकी फ्रीक्वेंसी और ट्यूनिंग फॉक की फ्रीक्वेंसी सेम करनी है, तो इसका मतलब V by lambda F wire, तो एफ वायर कितना हो जाएगा, वी हो जाएगा root of T by mu divide by one, तो root T by mu, T कितना आ जाएगा यहाँ पर टेन के जी का ऑब्जेक्ट था तो सौ न्यूटन तो टेंशन आ जाएगा, म्यू की वैल्यू कितनी आएगी, म्यू दिया हुआ है पॉइंट जीरो वन, तो ये भी कितना आ जाएगा सौ आ जाएगा। तो एफ वायर जो है वो कितना है, तो इसका मतलब एफ सोर्स भी कितना होना चाहिए, वायर के जितना ही होना चाहिए। वायर की फ्रीक्वेंसी कितनी हंड्रेड, हंड्रेड का मतलब क्या हो जाएगा एफ नॉट। अब देखो एफ नॉट अगर हंड्रेड तो एफ नॉट बाई फाइव कितना हो जाएगा, इसका मतलब F naught by five hundred by five यानी कि ट्वेंटी, तो यहाँ मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ट्वेंटी, ऑप्शन थर्ड का हो जाएगा करेक्ट। ओके बच्चों, तो यहाँ पर थर्टी ऑप्शन ट्वेंटी जो है वो अपना ऑप्शन आ जाएगा। कोई कंफ्यूजन बेटा यहाँ तक? फिर आता है अपना अगला फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन बोला है कि ओपन ऑर्गन पाइप जो है वो वाइब्रेट करता है फिफ्थ ओवरटोन में। फिफ्थ ओवरटोन मतलब कि छह लूप बनेंगे, है ना। तो चलो छह लूप बनाते हैं। प्रेशर का क्या बनता है, खुले एंड पे प्रेशर का नोड बनता है, तो एक दो तीन चार पांच और छह, देखो छह लूप हो गए। ये अपना फिफ्थ ओवरटोन का डायग्राम। अब जैसे छह लूप बने तो यहाँ पर जो एल है तो six lambda by two equals to L, तो लैम्डा कितना हो जाएगा एल बाई थ्री। साथ में जो एक्स की वैल्यू जीरो है वहां पर क्या है, प्रेशर का क्या है नोड। तो प्रेशर की जब मैं इक्वेशन लिखूंगा उसमें क्या लिखूंगा, delta P naught sine K X, ताकि एक्स जीरो डालने पे प्रेशर का नोड आ जाए। अब ये बोल रहे हैं कि ऐसी दो पोजीशन जहां पर प्रेशर एंटी नोड वाले प्रेशर का कितना है one by root two times, anti node पे प्रेशर मैक्सिमम होता है तो साइन के एक्स, इसका मतलब ऐसी पोजीशंस के लिए साइन के एक्स कितना आएगा वन बाई रूट टू, प्लस या माइनस दोनों चलेंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है, खाली मोड रखते हैं अपन, है ना। तो साइन थीटा या के एक्स जो है वो इतना आएगा, इसका मतलब के एक्स कितना हो जाएगा मेरे पास, या तो पाई बाई फोर या next three pi by four. इसका मतलब जो पहला पॉइंट आगे बोल रहे दो कंसेक्यूटिव पॉइंट्स इन आ, का सेपरेशन 20 सेंटीमीटर है जहां पर इतना प्रेशर है। तो पहला पॉइंट मान लिया कि एक्स डिस्टेंस पर आया होगा ऐसा, ये पहला पॉइंट मान लिया एक्स वन पे आया होगा और दूसरा पॉइंट मान लो एक्स टू पे आया होगा। इन दोनों पॉइंट का प्रेशर डिफरेंस कितना, प्रेशर कितना है मैक्सिमम का one by root two times. तो इसका मतलब के वन एक्स वन बराबर पाई बाई फोर और K two X K X two equals to three pi by four. इन दोनों को जब आप माइनस करोगे तो K X two minus X one equals to pi by two. तो यहाँ पर के कितना दिया बेटा आपको, के दिया हुआ है, सॉरी ये ट्वेंटी दिया हुआ है, और के कितना हो जाएगा टू पाई बाई लैम्डा। तो टू पाई बाई लैम्डा, और लैम्डा कितना हो जाएगा यहाँ पर एल बाई थ्री, तो ये पाई से पाई खत्म, तो एल बाई थ्री हो जाएगा एटी, तो एल कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा टू, ये कितना एटी और एल बाई थ्री तो two forty centimetre. Two forty centimetre मतलब कि two point four metre. Two point four metre को मैं कैसे लिख सकता हूँ, टू पॉइंट फोर मीटर को लिख सकता हूँ ट्वेंटी फोर बाई टेन, ये एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पर टेन, तो ये एन की वैल्यू आ जाएगी टेन इस केस में, है ना। सिंपल सा यहाँ पे देखो अपन को सॉल्व करना है, है ना। तो के डेल्टा एक्स मतलब बेसिकली आपको डेल्टा फाइव पता लग गया कि पाई बाई टू है इन दोनों पॉइंट्स में, तो डेल्टा फाइव कितना होता है two pi by lambda delta x equals to pi by two. ये कंसेप्ट अपना आंसर बन जाएगा। ओके बच्चों, फिर आता है अपना नेक्स्ट फिफ्थ। फिफ्थ में आपको बोला है कि 40 सेंटीमीटर हाइट के हाइट का एक सिलेंडर सिलेंड्रिकल कंटेनर, इसकी दीवार में एक स्लिट है, है ना, वर्टिकल स्लिट। तो यहाँ पर देखो इस तरह से एक कंटेनर है, इसमें आपने दीवार में एक यहाँ पर स्लिट बने, मतलब होल कर दिया ऐसा। तो यहाँ पर आपने क्या करा, एक इसे स्लिट बना रखी है और इस पूरे में आपने इसे लिक्विड भर दिया यहाँ पे, है ना। तो यहाँ से देखो लिक्विड जब निकलेगा तो ये टोटल 75 सेंटीमीटर। मैं ऐसा करता हूँ वाई डेप्थ पे, यहां से वाई डेप्थ पे एक dy विड्थ का एक छोटा सा एरिया मानता हूं, इससे लिक्विड जो निकलेगा v, तो इसकी वजह से तो थ्रस्ट फोर्स लगेगा पीछे, वो कितना लगेगा df equals to rho D A V square. D A क्या हो जाएगा, इसकी विड्थ को अपन w मान लेते हैं, तो rho into W into D Y, V हो जाएगा, we square हो जाएगा रूट टू जी वाई, तो रूट टू जी वाई का स्क्वायर हो जाएगा ये। तो ये हो जाएगा मेरे पास rho ओमेगा टू जी बाहर y square by two, integration कर दिया। यहाँ इंटीग्रेशन की लिमिट कहाँ से कहाँ तक लगी, देखो y की मिनिमम वैल्यू कितनी है 25 और y की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है 75, तो ये 25 से 75 सेंटीमीटर में है, ध्यान रखना। तो इसको मीटर में कन्वर्ट करूँ तो मैं इसको थ्री बाई फोर लिख दूँ, तो ये हो जाएगा वन बाई फोर से three by four metre. Rho कितना दिया आपको, पानी का होता है टेन पावर थ्री, विड्थ कितनी दी स्लिट की वन एम एम यानी कि ten power minus three metre, two G की वैल्यू टेन बाई टू बाहर आ जाएगा, थ्री बाई फोर का square minus one by four का स्क्वायर, तो nine by sixteen minus one by sixteen eight by sixteen, तो ये तो कट जाएगा मेरे पास, तो ये रहेगा टेन एट बाई सिक्सटीन, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास पाँच। तो इसका मतलब यहाँ पर जो थ्रस्ट फोर्स लगेगा टोटल वो कितना लगेगा फाइव न्यूटन। ओके बच्चों, तो इजीली अपना ऑप्शन बन रहा है भी, नोट करें। फिर सिक्स्थ में आपको सिंपल यहाँ पे टर्मिनल स्पीड के रेशियो पूछे हैं, तो टर्मिनल स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, V T is two R square rho minus sigma G upon nine eta. तो v किस किस का रखना है, P और Q का, तो P और Q का ये हो जाएगा, रेडियस देखो सेम है, solid sphere density this diameter one है ना, एंड अच्छा डायमीटर अलग अलग है इनके, तो रेडियस अलग अलग है, तो रेडियस ऑफ P का स्क्वायर और रेडियस ऑफ Q का स्क्वायर, तो ये अलग आएगा। ये आ जाएगा rho one minus sigma, rho same है दोनों का लेकिन, तो rho minus sigma one rho minus sigma two ये आ जाएगा, ईटा इनवर्स में तो eta two by eta one. चलो वैल्यू डालते हैं, डायमीटर आधा है मतलब रेडियस भी आधी हो जाएगी ना, तो रेडियस हो जाएगी ऊपर वाले की पॉइंट फाइव, उधर हो जाएगी पॉइंट टू फाइव का स्क्वायर, आठ माइनस पॉइंट आठ और ये हो जाएगा एट माइनस वन पॉइंट सिक्स, और ईटा टू कितना हो जाएगा, ईटा टू हो जाएगा मेरे पास टू और ये हो जाएगा थ्री, तो सॉल्व करोगे तो आ जाएगा चार, seven point two six point four two by three, तो ये आठ से कटेगा नौ बार और ये आठ से कटेगा आठ बार, तो ये आ जाएगा थ्री, तो रेशियो कितना आ जाएगा इसका, थ्री आ जाएगा फाइनल स्पीड का ratio. Simple formula based question. Seventh में आपको यहाँ पर क्या करना है, एक सिलेंडर को अपन ने स्प्रिंग से जोड़ा है और ये हमेशा प्योर रोलिंग करेगा, तो यहाँ पर जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा खींच के जब इसको रिलीज करूंगा तो जब ये प्योर रोलिंग करते हुए आएगा इस तरह से एसएचएम करेगा, तो किसी भी इंस्टेंट पे जब स्प्रिंग का एक्सटेंशन मान लो एक्स है और इसके सेंटर की स्पीड v है, तो टोटल एनर्जी कंजर्व होती है ना, एनर्जी मेथड लगा दो सबसे आसान पड़ता है। तो u plus k equals to E जो कि कांस्टेंट होगा, u कितना हो जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर, के जो काइनेटिक एनर्जी आप लिखोगे ध्यान रखना वो रोटेशनल वाली एनर्जी लिखनी है, रोलिंग वाली, तो ये कितनी हो जाएगी half M V square one plus K square upon R square. और यहाँ पर जो आपको दिया हुआ है ठोस बेलन सॉलिड सिलेंडर के लिए K square upon R square कितना होता है, हाफ होता है। तो ये वैल्यू हाफ आपको पुट करनी है, तो ये कितना हो जाएगा हाफ। अब इसको difference K X square plus half और ये तो कितना three by four, three by four से three by eight, sorry three by four M V square equals to E जो कि कांस्टेंट। अब डिफरेंशिएट कर दो, डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आ जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स और एक्स का v, three by four M two V और ए, इधर ई कांस्टेंट है जीरो। तो फाइनली इससे मेरे पास क्या आ जाएगा K X plus three by two M A zero. तो इससे एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा मेरे पास two K by three M into X. अब ये क्या है ओमेगा स्क्वायर, तो इससे क्या आवर्तकाल पूछा है, तो omega upon two pi by omega होता है ना टी, ओमेगा ये आ जाएगा, ये कंपैरिजन करोगे तो ये ओमेगा स्क्वायर के बराबर है, तो ओमेगा हो जाएगा मेरे पास two pi root three M upon two K. Mass कितना दिया इन्होंने, मास दिया आपको one by five, two hundred gram को वन बाई फाइव लिखोगे तो यहाँ पर अब देखो इसको सॉल्व करते हैं, तो two five three M, three M हो जाएगा वन बाई फाइव, टू के की वैल्यू कितनी है थ्री, तो ये थ्री से थ्री कटेगा तो ये हो जाएगा टू, और रूट टेन को पाई लिखना है तो इसका मतलब मेरे पास आंसर आ जाएगा टू सेकेंड। तो मेरा यहाँ पे सेवन का आंसर क्या आ जाएगा टू सेकेंड। ओके बच्चों, फिर जैसे ही एट्थ होगा, एट्थ पे आते हैं अपन। अब एट्थ में आपको बोला है कि एक पेंडुलम क्लॉक है, उसमें आपने टेम्परेचर कम किया, टेम्परेचर कम किया तो यहाँ पर आपको कॉपर का लीनियर एक्सपेंशन कोएफिशिएंट जो है वो दिया हुआ है, वो बताना है। और ये बोल रहे हैं कि एक दिन में इतना टाइम का चेंज आया, तो टाइम का जो चेंज आता है डेल्टा टी अपॉन टी, उसको अपन कैसे लिख सकते हैं half alpha delta theta. Delta T कितना है यहाँ पर 17.28। देखो अजीब सा डेटा दिया है तो मतलब कैलकुलेशन आसान करी होगी, है ना। तो यहाँ पर एक दिन का टाइम कितना होता है 86,400, हाफ अल्फा डेल्टा टी कितना है 20, तो 10 से डिवाइड कर दो तो अल्फा कितना हो जाएगा 17.28 86400 इंटू टेन। इसको लिखो आप 17.28 8.64, 1 2 3 4 5, 5 पावर लगा दो, कितनी बार कट जाएगा, दो बार पूरा कट रहा है। देखो two into ten to the power minus five, अपन को रखना है टेन पावर माइनस सिक्स की टर्म्स में, तो ट्वेंटी लिख दो, टेन पावर माइनस सिक्स लिख दो। तो यहाँ एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एन हो जाएगा ट्वेंटी। ओके बच्चों, सिंपल क्वेश्चन था ये तो।
फिर आता है नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन में आपको क्या बोला बेटा, आपको यहाँ पे एक आइसोट्रॉपिक क्यूब दिया हुआ है, तो non isotropic cube, non isotropic cube का मतलब क्या होता है कि जिसका हर डायरेक्शन में एक्सपेंशन अलग-अलग तरीके से होगा, अलग-अलग रेशियो में होगा। इस केस में ऑब्जेक्ट का जो शेप है वो तो साइज तो चेंज होता ही है, लेकिन शेप भी चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर अब ये एक्स डायरेक्शन में कितना बोला इन्होंने, ये मान लेते हैं अल्फा वन है, वाई डायरेक्शन का मान लेते हैं अल्फा टू है, और जेड डायरेक्शन का भी इन्होंने अल्फा टू ही दिया हुआ है। तो हमें पता है कि जो गामा हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, alpha one plus alpha two plus alpha three. Isotropic होता है तो तीनों जुड़ के थ्री अल्फा बना देते हैं। अल्फा वन कितना है, five into ten power minus five, बाकी कितना है five into ten power minus six, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ point five into ten power minus five, और ये वाला भी कितना है point five into ten power minus five, तो ये कितना हो जाएगा पाँच और पाँच छः into ten power minus five. तो यहाँ पर मुझे इसको भी माइनस सिक्स की टर्म्स में रखना, sixty into ten power minus six रख दो, सिक्सटी, ठीक है। तो ये सी की वैल्यू सिक्सटी, और ये JEE का आया हुआ क्वेश्चन था, है ना, आपने अगर शीट अच्छे से सॉल्व कर रखी है तो आपको ये मिल जाएगा शीट में। तो एन की वैल्यू सिक्सटी। और लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लास्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पर के इफेक्टिव बताना। अब के इफेक्टिव कैसे बताएंगे, देखो यहाँ पर इनके रेजिस्टेंस को मैं मान लेता हूँ आर वन, इसको मान लेता हूँ R two, R three, R four, R five और आर सिक्स। तो सबसे पहले आर इफेक्टिव को आप क्या लिखोगे, one upon R one plus R two दोनों सीरीज में है, फिर आर थ्री अकेला है, और फिर one upon R four, R five और आर सिक्स ये है। अब यहां पर आर इफेक्टिव, तो आर इफेक्टिव को मैं लिखूंगा L effective upon K effective area effective, R one plus R two. अब आर वन कितना है मेरे पास, आर वन है मेरे पास, ये देखो ये एल बाई टू है, तो ये हो जाएगा मेरे पास, देखो आधा आधा ही है, कुछ नहीं दिया तो आधा आधा ही मानना है इसको, है ना। तो ये देखो ये लाइन की सिमेट्री भी देख लो, ये एल बाई टू तो ये भी एल बाई टू होगा, तो एल बाई टू बचेगा, तो एल बाई टू से ये कितना हो जाएगा, L by two K A, L by two two K A, ठीक है। ये तो हो जाएगा one upon R one plus R two. One upon R three कितना हो जाएगा इस केस में, अब इस केस में आर थ्री हो जाएगा मेरे पास, आर थ्री हो जाएगा मेरे पास, ये चीज को मैं मिटाता हूँ, थोड़ा सा बोर्ड साफ करते हैं। आर थ्री, आर थ्री हो जाएगा मेरे पास L upon two K A, अब R four, R four five six, four ये रहा, तो L by four K A plus L by four two K A plus L by two K A, ये हो गया मेरे पास। अब चलो अगली स्लाइड पे इसको सॉल्व कर देता हूँ। अब आपको केवल ये इक्वेशन को सॉल्व करना है बस, है ना, बाकी कुछ भी अब इसमें एक्स्ट्रा नहीं बचा है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो देखो के ए अपॉन एल तो बाहर आ जाएगा, ये कितना हो जाएगा one by two plus one by four, यानी कि कितना हो गया है three by four, three by four का हो जाएगा फोर बाई थ्री, ये कितना हो जाएगा टू ऊपर आ जाएगा, ये कितना हो जाएगा one by four plus one by eight plus one by two, इसको मैं लिखूंगा two by eight plus one by eight plus four by eight, तो ये हो जाएगा सेवन बाई एट, तो इसको मैं लिखूंगा एट बाई सेवन, ठीक है। अब यहाँ पर इसको और सॉल्व करो आप, तो K A by L, LCM low twenty one, तो सात चौक अट्ठाईस, फोर्टी टू, चौबीस, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरे पास अट्ठाईस और ये तीस, चालीस और तीस, सत्तर और ninety four by twenty one K बटा एल। अब आर इफेक्टिव को देखो मैं यहाँ जब सॉल्व करूंगा तो के इफेक्टिव आ जाएगा, ए इफेक्टिव कितना आएगा three A by L effective L, और ये हो जाएगा ninety four K A divide by L, तो एल से एल कटेगा, ए से ए कटेगा, नाइन्टी फोर बाई ट्वेंटी वन, तो के इफेक्टिव कितना आएगा मेरे पास नाइन्टी फोर बाई सिक्सटी थ्री के। अब नाइन्टी फोर बाई सिक्सटी थ्री इसको अरेंज करना है, तो अब देखते हैं अरेंज किस फॉर्म में करना है। यहाँ पे लाना है टू, ए की जगह मैं लिखूंगा फोर्टी सेवन का डबल होता है, और इधर लिखना है सेवन, तो इधर आ जाएगा नाइन के। अब देखो यहाँ ए की जगह क्या लिखा हुआ है फोर्टी सेवन और बी की जगह क्या लिखा है इतना, तो ए प्लस बी कितना बन जाएगा मेरे पास फोर्टी सेवन प्लस नाइन यानी कि फिफ्टी सिक्स, तो मेरा ऑप्शन यहाँ क्या हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। ओके बच्चों, तो इस तरह से हमारा यहाँ पे इसका पेपर का जो डिस्कशन वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने काफी हद तक क्वेश्चन सही किए होंगे, है ना। कुछ क्वेश्चन यहाँ पे नए कंसेप्ट हो सकता है किसी को लगे हो, जैसे कि फॉल्टी बैरोमीटर वाला हो गया, है ना। तो एक दो क्वेश्चन देखो प्रिपेयर रहा करो नए कंसेप्ट को भी हिट करने के लिए, JEE में आते हैं इस तरह क्वेश्चंस। ओके बच्चों, तो अगली तैयारी जो आपके टेस्ट आने वाले हैं ट्वेल्थ वाले सेक्शन के आने वाले हैं, उनके लिए भी इसी तरह से तैयारी करते रहें और अपने जो मार्क्स हैं उनको एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट प्लस रखें, है ना, क्योंकि ये पार्ट टेस्ट है बेटा। तो ऑल द Best बच्चों for the next test coming in a few days. Okay बच्चों, thank you, all the best.